हेलो बच्चा party, welcome back to the yet another session. और आज की क्लास में हम लोग एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं। चैप्टर इसको मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि हमारे मॉड्यूल में कोरिलेशन एंड रिग्रेशन चैप्टर साथ में दिया हुआ है, तो हम लोग इसको बोलेंगे कि हम लोगों के एक चैप्टर का दूसरा टॉपिक है ये। पहला टॉपिक हमने पढ़ लिया कोरिलेशन, अब हम पढ़ने वाले हैं रिग्रेशन। क्या पढ़ने वाले हैं? रिग्रेशन। बहुत छोटू सा चैप्टर है, बहुत लिमिटेड अमाउंट ऑफ टॉपिक है। आज तक जो तुम एमओसीटी, डिस्पर्जन, कोरिलेशन में भी जो मेथड्स पढ़ के आए ना, Karl Pearson, Spearman, concurrent deviation, direct method, step deviation method, shortcut में कुछ नहीं, कुछ नहीं चैप्टर में बेटा, खाली चैप्टर है बेटा, खाली चैप्टर है। बट पहले समझते हैं क्या होता है रिग्रेशन। तो सुनो, रिग्रेशन ना एक इक्वेशन होता है। क्या होता है? इक्वेशन होता है। अब ये इक्वेशन क्या होता है? कोरिलेशन में हम लोग क्या कर रहे थे, फटाफट से सारे बच्चे बताएंगे। कोरिलेशन में हम लोग क्या कर रहे थे भैया? हम लोग दो वेरिएबल ले रहे थे और उसके बीच के अगर कोई रिलेशन एग्जिस्ट कर रहा है तो हम उस रिलेशन को बता रहे थे कोरिलेशन के। वेरी गुड, ठीक है। और भैया हम ये भी बता रहे थे क्या मैग्नीट्यूड हो सकता है, हम कैलकुलेट करके निकाल के भी दे रहे थे। बहुत अच्छी बात है, आपको कोरिलेशन का मतलब पता है। रिग्रेशन में क्या होता है, आपको एक वैल्यू दिए रहेगी और आपको बोलेगा ये वैल्यू के ऊपर ये वाली वैल्यू डिपेंडेंट है। क्या बोलेगा ये? जैसे तुम लोग बताओ, क्या तुम लोग मेरे ऊपर डिपेंडेंट हो अपने सिलेबस को कंप्लीट करने के लिए? फटाफट से बताओ, क्या तुम लोग मेरे ऊपर डिपेंडेंट हो अपने सिलेबस को कंप्लीट करने के लिए? यस। अब मेरे को एकदम सिंपल चीज बताना, एकदम सिंपल, क्या तुम लोग घर में बैठ के कभी ये चीज प्लान किए हो कि भैया ना इस स्पीड से चल रहे हैं, मतलब, अ, वो, अ, मतलब इस हिसाब से चलते हैं कि वो एक चैप्टर को इतना डिस्कस करते हैं, इतने क्वेश्चन कराते हैं, थोड़े एक्स्ट्रा क्वेश्चन कराते हैं, फिर मॉड्यूल के क्वेश्चन कराते हैं, फिर उस पर हाँ तो अप्रोक्सीमेटली इतना दिन उनको लगता है एक चैप्टर के लिए, तो उस हिसाब से अपने आठ चैप्टर बचे तो आठ चैप्टर के लिए इतना दिन लगेगा और इतने दिन में सिलेबस खत्म होगा, तो हम ना इस हिसाब से रिवीजन करेंगे। क्या तुम ये चीज प्लानिंग करते हो मेरे अकॉर्डिंग, मेरी स्पीड के अकॉर्डिंग तुम अपनी प्लानिंग प्लॉट करते हो? यस। तो कहना इसे मेरे ऊपर, मेरे ऊपर मी, मेरे ऊपर स्टूडेंट्स डिपेंडेंट है और तुम्हारी प्लानिंग इन्फ्लुएंस हो रही है मेरे, मेरे कारण, मेरे एक्शंस के कारण तुम्हारी प्लानिंग इन्फ्लुएंस होती है। यस डेफिनेटली। तो ये तुम लोग क्या कर रहे थे पता है? अच्छा पहले मेरे को एक चीज का आंसर दो, क्या क्लास में कोई ऐसा बच्चा है जो रिग्रेशन के बारे में जानता है, या आज के पहले कभी नाम सुना है रिग्रेशन? नाम ही, नाम ही सुना है कभी पहले? कोई ऐसा बच्चा मेरे क्लास में जो रिग्रेशन का नाम भी सुना है कभी? बिल्कुल नहीं भैया, बिल्कुल नहीं, हमको नहीं आता भैया रिग्रेशन नहीं आता। गलत बोल रहे हो, गलत बोल रहे हो, तुम लोग को आता है रिग्रेशन। ये जो तुम लोग किए ना, ये जो तुम लोग किए ना, तुम लोग रिग्रेशन चैप्टर अपनी लाइफ में प्रैक्टिकली यूज किए।
अरे भाई साइड रखो थ्योरी को, साइड रखो फॉर्मूलों को, साइड रखो बातों को, ये सब बातें हैं, ये सब स्कैम है, सब चीजों को साइड में रखो। वो बच्चा जो रिग्रेशन इक्वेशन को एक्चुअल में अपनी रियल लाइफ में यूज करके आया है, मेरे को बताओ क्या मेरे को इतनी सी भी प्रॉब्लम आएगी तुमको ये चीज समझाने में? बिल्कुल नहीं, तुमको पहले से आता है, तुम्हारे अंदर बिल्ड इन फीचर है, बिल्ड इन फीचर है, क्योंकि तुम यूज कर चुके हो। तुम लोग बोले हाँ हाँ भैया हम लोग आपके, आपके स्पीड के अकॉर्डिंग अपनी प्लानिंग करते हैं, इसका मतलब तुम रिग्रेशन करते हो। तो what do you mean by regression? It is an estimation of the dependent, estimation of the dependent variable according to the behavior of independent variable. क्या होता है ये? एस्टिमेशन है। काहे की एस्टिमेशन है? डिपेंडेंट वेरिएबल की। डिपेंडेंट वेरिएबल कौन होता है? जो सामने वाले की हरकतों पे डिपेंडेंट है। इस सिचुएशन में मेरे एग्जांपल में तुम लोग डिपेंडेंट वेरिएबल थे और मैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल था। मेरे को तुम लोग से कोई फर्क पड़ रहा है क्या? मेरे को तुम लोग से कोई फर्क पड़ रहा है बच्चों? बोलो। नहीं पड़ रहा है, बट तुम लोग को मेरे से फर्क पड़ रहा है। तुम लोग डिपेंडेंट वेरिएबल हो, मैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल। लेकिन मैं भी डिपेंडेंट वेरिएबल हूं, किसका? इंस्टीट्यूट का। इंस्टीट्यूट इंडिपेंडेंट वेरिएबल, पर मैं डिपेंडेंट वेरिएबल हूं इंस्टीट्यूट का। क्यों? क्योंकि इंस्टीट्यूट के एग्जाम के डेट्स के, डेट्स के ऊपर मैं डिपेंडेंट हूं। इंस्टीट्यूट के एग्जाम के डेट्स के पहले पहले मेरे को अपना सिलेबस कंप्लीट करना है विद रिवीजन, तो मैं डिपेंडेंट हूं इंस्टीट्यूट के ऊपर, है ना। तो बात समझ में आई, डिपेंडेंट और independent. You can not say rigidly that this dependent and this is independent. Dependent और independent case to case change हो सकता है। Are you getting my point? Case to case it may vary. Okay, so this is the meaning of regression. Okay, if you are getting my point you can write this down. ठीक है, let's write down an practical example. Rainfall और क्रॉप। मेरे को फटाफट से बताओ, जैसे रेनफॉल आपको दी हुई है 20 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर, 55 सेंटीमीटर, ये तो बाढ़ ही आ गई, 40 सेंटीमीटर। और इसके अकॉर्डिंग क्रॉप्स जो हुई है पर टन, मतलब पर क्विंटल या पर टन प्रोडक्शन हुआ है जो 100, ठीक है, 120, 80, 200, 180। ठीक है, तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि जब, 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 हम्म, 25 सेंटीमीटर रेनफॉल होगी तब कितनी क्रॉप उगेगी? तो मेरे को एक बात बताओ, ये चीज, ये जो मैं फाइंड करने बोल रहा हूँ, ये जो चीज मैं आपको निकालने बोल रहा हूँ कि ये कुछ रिलेशनशिप दिए हुए हैं कि जब इतनी सेंटीमीटर रेनफॉल होती है तब इतने क्रॉप्स उगते हैं, इतने क्रॉप्स उगते हैं। तो फटाफट से बताओ हु इज डिपेंडेंट और हु इज इंडिपेंडेंट हियर। पहले मेरे को यही बता दो, हु इज डिपेंडेंट और who is independent variable. Yes, very good. Crop is dependent on rainfall, crop is dependent on rainfall. तो इतनी रेनफॉल, मैं आपसे क्वेश्चन क्या पूछूँगा पता है एग्जाम में, मैं आपसे क्वेश्चन ये पूछूँगा कि इतनी रेनफॉल होगी तो कितने क्रॉप का प्रोडक्शन होगा, आप बताओ। तब आप यूज करोगे रिग्रेशन। तब आप क्या यूज करोगे? Regression. If you are getting my point you can note this down. Okay बेटा, यस। चलो अब मैं तुम लोगों को बताता हूँ रिग्रेशन इक्वेशन दिखता कैसा है। तो देखो मेरे पास दो वेरिएबल होंगे, तो क्या जरूरी है हमेशा एक्स वाई पे डिपेंडेंट रहेगा या वाई कभी एक्स पे भी डिपेंडेंट हो सकता है? दोनों हो सकता है ना, हो सकता है एक्स वाई पे डिपेंडेंट हो या वाई एक्स पे डिपेंडेंट हो। इज इट पॉसिबल और नॉट? यस, हो सकता है। तो हम लोग मोटा मोटा दो इक्वेशंस फॉर्म करने वाले हैं यहाँ पर। एक अगर y डिपेंडेंट ऑन x और एक तो हो जाएगा x डिपेंडेंट ऑन y। तो एक हो जाएगा y डिपेंडेंट ऑन x और एक हो जाएगा x डिपेंडेंट ऑन y। तो जब y x पे डिपेंडेंट है तब इक्वेशन कैसे बनेगा देखना, y minus y dash is equal to b y x x minus x dash। और जब x डिपेंडेंट ऑन y है तो बनेगा x minus x dash is equal to b x y y minus y dash। इसको नोट कर लो, अभी इसके ऊपर मैं कोई एक्सप्लेनेशन नहीं देना चाहता हूँ, कृपया करके पहले इसको नोट कर लो। और इसको अगर सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखूं तो y is equal to a plus b x और x is equal to a plus b y। यहां पर b रिप्रेजेंट कर रहा है, रुको इसको साथ में ही लिख देते हैं हम लोग, b comma d, b represents the regression coefficients, yes, and a and b both regression parameters। ठीक है, रिग्रेशन पैरामीटर्स a b दोनों को बोलते हैं और b जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है रिग्रेशन कोएफिशिएंट को। सेम एज Regression coefficients ऐसे ही बनाना तुम लोग भी, समराइज्ड फॉर्म में हम लोग काम कर रहे हैं ना, ऐसे ही बनाना तुम लोग भी। रिग्रेशन कोएफिशिएंट है B Y on X, B X on Y, दोनों, ठीक है। अभी पहले लिख लेंगे ना एक बार में, एक बार में लिख लेंगे। बी वाई ऑन एक्स कैसे निकलेगा, N sigma X Y minus sigma X into sigma Y upon N sigma X square minus sigma X का whole square. B Y on X R into S D of Y upon S D of X. B Y on X is equal to covariance of X Y upon S D of X का whole square. B X on Y N sigma X Y minus sigma X into sigma Y upon N sigma Y square minus sigma Y का होल स्क्वायर। ये वाई है ना, छोटा वाई कहीं पर भी नहीं है, सब बड़े वाई ही है। Y B X on Y R into S D of X upon S D of Y. B X on Y is equal to covariance of X Y upon S D of Y का होल स्क्वायर। हम्म, अब इसको लिख लो। Done, yes. Next, responsiveness of regression due to change in origin और स्केल। तो लिखो it is not affected by change in origin, that is plus or minus, but it does affected by change in scale, multiply और डिवीजन। ठीक है। अच्छा पीछे का नहीं लिखे हैं भैया, दिखा दो एक बार। लो भाई लिख लो पहले आराम से। ठीक है भाई चलो। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको क्वेश्चन बोला कि आप निकाल के दिखाओ बी वी यू या बी यू वी, तो आप कैसे निकालोगे? आपको बी वाई ऑन एक्स दिया रहेगा, आप इसमें M Y upon M X को मल्टीप्लाई करोगे, और आपको बी एक्स वाई दिया रहेगा तो आप इसमें M X upon M Y को मल्टीप्लाई करोगे। ये इसका मतलब होता है। ठीक है, अभी सब लिख लो, अभी मैं डिस्कशन कर ही नहीं रहा हूँ, मतलब मीनिंग वीनिंग मेरे कुछ नहीं पता, अभी मैं डिस्कशन ही नहीं कर रहा हूँ। ओके यस, अब लिखो relationship between correlation and regression. क्या रिलेशन है? क्या आर इज इक्वल टू होता है plus minus root over B X on Y into B Y on X, ये रिलेशनशिप। हम्म, अब इस रिलेशन के according if B X on Y and B Y on X both are positive then take sign positive. If B X on Y and B Y on X are negative then take sign negative. Bracket के बाहर जो साइन लगा हुआ है उसके बारे में बात हो रही है। अच्छा तुम लोग बोलोगे भैया ऐसा भी तो हो सकता है B Y on X positive हो, B X on Y negative हो, नहीं हो सकता, या तो दोनों पॉजिटिव होंगे या तो दोनों नेगेटिव होंगे। ठीक है, क्लियर। अब इसी पे बेस्ड एक और चीज लिखेंगे हम लोग, the sign of B X on Y, B Y on X and R are going to be same. ये साइन हमेशा सेम ही होते हैं, ठीक है, ये चीज ध्यान में रखना हमेशा। Next, the intersection point of regression lines are their means. ठीक है, लो लिख लो पहले इसको। ठीक है बच्चों, ठीक है, तो ये तुम लोग अगर हो गया है तो अब मैं एक एक करके डिस्कशन चालू करता हूँ रिग्रेशन के ऊपर। तो आई थिंक रिग्रेशन की डेफिनेशन तुम लोग को क्लियर है। यहाँ पर ये मेरे को रिप्रेजेंट कर रहा है डिपेंडेंट वेरिएबल और ये है इंडिपेंडेंट वेरिएबल। ठीक है, उसके बाद मैंने बात की रिग्रेशन इक्वेशंस के ऊपर। तो हम लोग को इस चैप्टर में इक्वेशन बनाना है या इक्वेशन से रिलेटेड ही कुछ सॉल्यूशंस हम लोग इस चैप्टर में कर रहे होंगे। तो रिग्रेशन इक्वेशन मेरे दो टाइप के हो सकते हैं, maybe y is going to be dependent on x और maybe x is going to be dependent on y। अब ये एक्स वाई क्या है वो आपको क्वेश्चन में मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखना सबसे पहले रिग्रेशन इक्वेशन को, ये है तुम्हारा रिग्रेशन इक्वेशन मेन, और इसी का सिंप्लीफिकेशन फॉर्म ये होता है। ठीक है, तो जब इसको सिंप्लीफाई करोगे डेटा वेटा डाल के तो ये आ जाएगा। ठीक है, अब देखो ध्यान से इसको याद कैसे करते हैं, ये फॉर्मूला है रिग्रेशन इक्वेशन का। Y क्या है, y तो तुम्हारा वेरिएबल है, x तुम्हारा वेरिएबल है, तो x और y को अभी इग्नोर कर दो, x और y तो वेरिएबल है अपने। Y डैश तुमको पता है y का मीन है, x डैश तुमको पता है x का मीन है। वैसे यहाँ पर देख लो x डैश y डैश, इतना सब हमको पता है भैया। ये b y on x, b x on y क्या होता है, इसी को हम लोग बोलते हैं रिग्रेशन कोएफिशिएंट। जैसे पिछले चैप्टर में हम लोग कोरिलेशन कोएफिशिएंट निकाल रहे थे, इस चैप्टर में हम लोग रिग्रेशन कोएफिशिएंट निकालेंगे। तो जब भी याद रखना मेरे को रिग्रेशन इक्वेशन फॉर्म करना है तो मुझे जरूरत पड़ेगी रिग्रेशन कोएफिशिएंट्स की। ठीक है, अब ये रिग्रेशन कोएफिशिएंट कैसे निकलता है, ये देखो तीन तीन तरीके अपने पास, डिपेंडिंग अपॉन क्वेश्चन में क्या डेटा दिया है मैं यूज करके निकाल लूंगा, बात खत्म। ठीक है, चलो देखो यहां पर अब समझो ध्यान से, फॉर्मूला याद करना सबसे इंपॉर्टेंट टास्क है और उसको याद करने का इजी तरीका है अपने पास। रिग्रेशन कोएफिशिएंट क्या लिखा है, बी वाई ऑन एक्स। सबसे पहले मेरे को एक बात बताओ, मैं कौन सा इक्वेशन बना रहा हूं, बच्चों मेरे साथ कोऑपरेट करोगे तुम लोग, फुल एक्टिव हो जाओ, फुल एक्टिव हो जाओ। मैं कौन सा इक्वेशन बना रहा हूं, y डिपेंडेंट ऑन x बना रहा हूं, इसका मतलब y ऑन x बना रहा हूं मैं। क्लियर? तो फटाफट से बताओ y ऑन x बना रहा हूं तो पहली चीज जो तुम्हारे दिमाग में आनी चाहिए कि भैया y ऑन x बना रहे हैं, इसका मतलब उनको b y ऑन x की जरूरत है। किसकी जरूरत है? B y ऑन x की जरूरत है। अब b y ऑन x जब तुम लिखोगे, एक प्लेन पेपर लेता हूं मैं, प्लेन पेपर, ये देखो मैं बोला कि भैया बना रहे हैं b सॉरी भैया बना रहे हैं y on x बना रहे हैं। जैसे ही पता चला भैया y dependent on x बना रहे हैं, तो बच्चे बोले भैया को b y on x की जरूरत पड़ेगी। यस, अब मैं इक्वेशन का फॉर्मूला कैसे याद करता हूं देखो, यहां पर देखो राइट साइड में x है तो मैं क्या लिख दूंगा यहां पर x माइनस बार x लिख दूंगा, और यहां पर लेफ्ट साइड में y है तो मैं यहां लिख दूंगा y माइनस बार y। बन गया क्या इक्वेशन का फॉर्मूला मेरे? फटाफट से बताओ क्या मेरे इक्वेशन का फॉर्मूला बन गया? इजी, एक बार मेरे को सारे बच्चे जल्दी से बता देंगे। इजी, यस। सेम चीज, सेम चीज यहां पर किया हमने, बी एक्स ऑन वाई था तो लेफ्ट साइड में एक्स है देखो एक्स ले लिए, राइट साइड में वाई है देखो वाई ले लिए। ये मेरा रिग्रेशन का फॉर्मूला है। और इसको जब हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं तो जब मैं y on x निकाल रहा हूं तो y is equal to कुछ तो भी आंसर आएगा, और जब मैं x on y निकाल रहा हूं तो x is equal to कुछ तो भी आंसर आएगा। ठीक है, y is equal to कुछ आंसर आएगा, x is equal to कुछ आंसर आएगा, depending upon y on x निकाल रहे हो कि x on y निकाल रहे हो। इज it यहां तक का पोर्शन, ये देखो ये जो स्क्रीन में तुमको जितना पोर्शन दिख रहा है, क्या यहां तक का पोर्शन सबको क्लियर है? बताओ। यस। अब इसके बाद मेन दिक्कत ये आ गई, भैया मीन निकालने आता है, एक्स और वाई का मीन निकालने आता है, भैया वेरिएबल क्वेश्चन में दिया रहेगा, भैया रिग्रेशन कोएफिशिएंट निकालना सिखा दो। तो मैं बोला रिग्रेशन कोएफिशिएंट निकालने के अपने पास, वैसे यहां पर देख लो बी जो है, बी, बी जो है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रिग्रेशन कोएफिशिएंट। वो तुम लोग को समझ में आ जाएगा भाई, जब ये मल्टीप्लाई होगा, मेरे को बताओ ये जब एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो ये रिग्रेशन कोएफिशिएंट ही बना ना, और ये जब वाई से मल्टीप्लाई होगा तो ये बना ना रिग्रेशन कोएफिशिएंट, है ना। ये चीज तुम लोग को इसलिए ध्यान में रखनी है, क्वेश्चन के टाइम में समझ में आ जाएगा क्यों ध्यान में रखनी है। ठीक है, क्वेश्चन के टाइम में यूज आने वाला है। ऐसा ही क्वेश्चन दिया रहेगा, तुमसे पूछेगा रिग्रेशन कोएफिशिएंट क्या है, तो तुमको बी को पकड़ना रहेगा, बी को पकड़ के रख दो सामने, भाई बी है। ठीक है, ओके। ए और बी को हम लोग रिग्रेशन पैरामीटर्स बोलते हैं। ठीक है, एक एक स्केल को रिप्रेजेंट कर रहा है और एक ओरिजिन को हम लोग इसको रिग्रेशन के पैरामीटर्स बोलते हैं। ये बेसिक सा थ्योरी, थ्योरिटिकल पार्ट है। अब देखो बी वाई ऑन एक्स और बी एक्स ऑन वाई कैसे निकालते हैं। सबसे पहले फॉर्मूला याद करना सबसे बड़ा गेम है, इतना इजी तरीका है बेटा फॉर्मूला याद करने का, बिल्कुल टेक्निकल नहीं है। बताओ पहले कौन बैठा है, वाई, और बाद में कौन बैठा है, एक्स। ये देखो पहले वाई बैठा है बाद में एक्स बैठा है, तो आपको वर्किंग में बाद में एक्स बैठा है तो नीचे एक्स की वर्किंग दिखानी है, बाद में वाई बैठा है तो नीचे वाई की वर्किंग दिखानी है। और इस फॉर्मूले को घूरो एक बार ध्यान से, कार्ल पियर्सन का कोरिलेशन का फॉर्मूला लगा हुआ है ऊपर में, दिख रहा है? कार्ल पियर्सन का कोरिलेशन का फॉर्मूला लगा हुआ है ऊपर में, तो ऊपर वाला फॉर्मूला याद करना तो मुद्दा ही नहीं है, दोनों में सेम है। नीचे क्या आएगा? तो बेटा बाद में एक्स है तो बाद में एक्स, बाद में वाई है तो बाद में वाई, बात खत्म। और उसमें भी कार्ल पियर्सन में यहाँ ऐसे रूट लगे रहता था तो वो रूट को हटा दिए। तो N sigma X square minus sigma X का whole square, N sigma Y square minus sigma Y का होल स्क्वायर। इजी तरीका क्या है याद करने का? बाद में एक्स लगाए नीचे एक्स डाल दो, बाद में वाई डाले नीचे वाई डाल दो। वैसे ही सेम तरीका यहां पर देखो, आर दोनों में कॉमन है, कोरिलेशन, ठीक है, कोरिलेशन are दोनों में कॉमन है। पहले कौन है? वाई, बाद में कौन है? एक्स। पहले कौन है? एक्स, बाद में कौन है? वाई। बोलो इजी, फटाफट से बताओ, easy. R into S D of Y upon S D of X, इसके केस में R into S D of X upon S D of Y. बताओ, जो ऊपर है उसको ऊपर, जो नीचे उसको नीचे। इतना तो मजाक चल रहा है यहाँ पर। B Y on X, B X on Y, covariance, covariance तो कॉमन है। नीचे क्या आएगा? अरे भाई जो बाद में वो नीचे आएगा, अभी तक तो समझ में भी आ गया होगा, जो बाद में बैठा है वो नीचे आएगा। तो बाद में कौन बैठा है? एक्स। ये देखो एस डी ऑफ एक्स का होल स्क्वायर, बाद में वाई बैठा है एस डी ऑफ वाई का होल स्क्वायर। क्या आपको बात समझ में आ गई? बी वाई ऑन एक्स और बी एक्स ऑन वाई कैसे निकाल सकते हैं तीनों फॉर्मूला यूज करके। मेन तो अपने को फॉर्मूला ही याद करना है। भैया कौन सा फॉर्मूला कब यूज होगा? बेटा क्वेश्चन में जो डेटा दिया है उस डेटा को यूज करके निकाल लेना। आई बात समझ में? अगर क्वेश्चन में ये डेटा दिया है इसको यूज करेंगे, अगर ये डेटा दिया है इसको यूज करेंगे, अगर ये डेटा दिया है इसको यूज करेंगे, जो देगा वो यूज कर लेंगे, बात खत्म। क्लियर? बोलो। सबसे पूरे चैप्टर की जान है ये पेज, पूरे चैप्टर की जो जान है ना वो ये पेज है, ठीक है। उसके बाद यहां पर बात हुई है रिलेशनशिप के ऊपर, तो ये सब तो क्वेश्चन आएगा तब मैं बताऊंगा, ठीक है। चलो खैर छोड़ो, सब क्वेश्चन में आओ। लो क्वेश्चन नंबर वन देखो, X Y one two three four five six seven nine eight ten twelve eleven thirteen fourteen. फटाफट से सारे बच्चे क्वेश्चन देख के मेरे को समझ के बताएंगे कौन सा रिग्रेशन कोएफिशिएंट का फॉर्मूला यहाँ पर सूट कर रहा है, कौन सा, पहला दूसरा और तीसरा, ऐसे बता दो मेरे को, फर्स्ट सेकंड और थर्ड। फर्स्ट वेरी गुड, क्या क्या निकालना है? एन सिग्मा एक्स वाई, हमको क्वेश्चन क्या क्या बोला है देख लो। रिग्रेशन कोएफिशिएंट निकालने हैं दोनों और लाइंस ऑफ रिग्रेशन निकालनी है दोनों, ठीक है। तो उसके लिए मेरे को एक मीन चाहिए है और रिग्रेशन कोएफिशिएंट चाहिए, ठीक है। तो n sigma X Y minus sigma X into sigma Y, n sigma X square, sigma X का होल स्क्वायर और वाई स्क्वायर, इतनी चीजें हमको निकालनी है। एट टू द sixteen, thirty, forty eight, fifty five, thirteen six, यहाँ पर हम रुक गए। वैसे तो हम होशियार हैं पर यहाँ हम फंस गए, कौन टेबल पड़े बैठ के, है ना। हाँ भैया, sixteen, twenty five, thirty six, forty nine, M R C, eighty one, sixty four, hundred, one forty four, one twenty one, one sixty nine, one ninety six, nine plus sixteen plus thirty plus forty eight plus fifty five plus seventy eight plus ninety eight. Okay done, निकल गए सारे रिक्वायर्ड अमाउंट। अब मेरे को निकालना है बार एक्स, तो sigma X upon N bar Y, sigma X upon N. मेरे को निकालना है बी वाई ऑन एक्स। इसका फॉर्मूला क्या है, N sigma X Y minus sigma X into sigma Y upon, अब ये देखो बाद में एक्स है तो नीचे एक्स वाला लगेगा, N sigma X square minus sigma X का होल स्क्वायर। इसको सॉल्व करो, बी एक्स ऑन वाई, ऊपर वाला तो सेम होगा, नीचे वाई है तो seven into eight seventy five minus seventy seven का होल स्क्वायर। चलो दोनों को सॉल्व करके बताओ कितना आ रहा है।
चलो दोनों को सॉल्व करके बताओ कितना आ रहा है। 334 into seven memory plus twenty eight into seventy seven memory minus M R C. ऊपर तो दोनों में 182 हो गया, seven into one forty memory plus twenty eight into is equal to memory minus M R C. इधर हो गया 196, इधर भी हो गया 196। ओके, दोनों में सेम ही आ रहा है। Zero point nine two eight, zero point nine two eight. Clear? इतना मसाला तुम लोग रेडी कर लो, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। बेटा 0.9285 है तो उसको तुम लोग 929 लिख सकते हो, 928 भी लिख सकते हो, एक ही बात होगी, इतने ज्यादा पॉइंट के बाद का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चलो अब मैं बनाता हूँ y ऑन x। क्या है फॉर्मूला y ऑन x का? भैया बी वाई ऑन x के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब x माइनस बार x के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब y माइनस बार y के बारे में बात कर रहे हैं। बोलो हाँ, बोलो बच्चों हाँ, हाँ भैया हाँ। 0.928 x माइनस बार x, इसको सॉल्व करते हैं हम लोग तो y minus eleven is equal to zero point nine two eight x minus three point seven one two. अब ये इधर आएगा तो प्लस में चला जाएगा ये 7.288। ये हो गई मेरी रिग्रेशन की लाइन y ऑन x, ये हो गई y ऑन x की लाइन। क्लियर? देख लो। यस भैया, x ऑन y मतलब भैया बी एक्स वाई के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब y माइनस बार y और x माइनस बार x, बार x, बार x से 4 और 11 वही। बी एक्स ऑन y कितना है 0.928, तो हो जाएगा x minus four is equal to zero point nine two eight y minus ten point two zero eight. ये इधर आके प्लस हो जाएगा, 6.208 दे देगा।
तो ये हो गया मेरा regression equation x on y, x on y. Clear हो गया क्या सबको? Y on x, x on y, is it clear to you all? Yes, okay. इसको नोट कर लो बच्चों, ये यहाँ से यहाँ तक का पोर्शन। सारे बच्चे फटाफट से क्वेश्चन नंबर टू में अपना ध्यान एकत्रित करेंगे और हम इस क्वेश्चन को नेक्स्ट पेज में लेके जाएंगे, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि ये क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा, थोड़े एफर्ट्स मांगेगा फिर सॉल्व हो जाएगा, ये भी ठीक है। देखो जी, हम्म, तो here we can see calculate करने बोल रहे हैं हमको दो regression equation x on y and y on x from the given data below, taking deviation from actual mean of x and y. X and y actual mean से डेविएशन लेके हम लोगों को निकालना है। तो मेरे को फटाफट से सारे बच्चे बताएंगे एक्चुअल मीन से डेविएशन लेके, मतलब क्वेश्चन स्पेसिफाई कर रहे हैं कौन सा मेथड यूज करना है, कौन सा मेथड यूज करना है, क्वेश्चन स्पेसिफाई कर रहे हैं, फर्स्ट और सेकंड और third. Definitely we are going to use first. Yes, so let's take x 10 12 13 12 16 15, y 40 38 43 45 37 and 43, and that's it. बोलो यस यस। बेटा क्वेश्चन मेरे को स्पेसिफाई कर रहा था कि एक्चुअल मीन से डेविएशन लेना है, इसका मतलब ये है कि क्वेश्चन मेरे को फोर्स कर रहा है कि आप ये वाला मेथड यूज करो। कौन सा मेथड बता देता हूँ, सेकंड मेथड यूज करने बोल रहा हूँ, क्योंकि हम लोग डेविएशन किसके लिए निकालते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए। इफ यू रिमेंबर, फटाफट से बताओ, मीन से हम लोग डेविएशन किसके लिए निकालते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए। तो क्वेश्चन मेरे को फोर्स कर रहा था कि आप सेकंड मेथड से सॉल्व करो, ऐसा एग्जाम में नहीं होगा, क्योंकि एग्जाम तो बेटा एमसीक्यू बेस्ड है, एमसीक्यू बेस्ड में एग्जाम में तुम एग्जामिनर को कैसे पता चलेगा कौन सा मेथड यूज किया। तो हम लोग तो फर्स्ट मेथड यूज करने वाले हैं, हमको सेकंड मेथड से कोई लेना देना नहीं है। सेकंड मेथड जब क्वेश्चन में एसडी दिया रहेगा तब हम यूज करेंगे, हम एसडी निकाल इतना नहीं जूझ सकते भैया कि हम एसडी निकाल के फिर यूज करें, हम सीधा निकालेंगे n sigma x y minus sigma x into sigma y root upon n sigma x square minus sigma x का whole square, n sigma x y minus sigma x into sigma y upon n sigma y square minus sigma y का होल स्क्वायर। ये दो मेथड हम लोग यूज करने वाले हैं, ठीक है। अगर बच्चे फॉर्मूला भूल गए हैं भैया, बी वाई ऑन एक्स।
Sigma x sigma y upon n sigma x square minus sigma x का होल स्क्वायर। वैसी n sigma x y minus sigma x sigma y upon n sigma y square minus sigma y का whole square. We need to remember the formula guys, there is no other option for this. Statistics is based on formulas. X square, y square, x y we need to find. Let's start with this. 10 का square, 12 का square, 13 का square, 12 का square, 16 का square, 15 का square, 1038, 40 square, 38 square, 43 का square, 45 का square, 37 का square, 43 का square, 10136, 13 into 43, 12 into 45, 16 into 37, 43 into 15. Okay, done बच्चों, ठीक है, डन डना डन। एन कितना है? 1 2 3 4 5 6, 6 into sigma x y minus sigma x. अच्छा ये तो हमने निकाला ही नहीं। 10 plus 12 plus 13 plus 12 plus 16 plus 15 plus, okay answer 40 plus 38 plus 43 plus 45 plus 37 plus 43, 246। एक बार वेरीफाई कर लो तो 246 ही है ना? यस, 78 246, ठीक है, डन है। Sigma x into sigma y upon n sigma x square minus sigma x का whole square. 6 into sigma y square 10136 minus sigma y का whole square. Okay, we need to solve this one. So 3192, 3192 into 6 memory plus 78 into 246 memory minus MRC, it's negative 36. Negative है ना बेटा, 36.
Okay, 6 into 1038 memory plus 78 into is equal to memory minus MRC, 144, 0.25. Yes, okay. Next 6 into 10136 memory plus 246 into is equal to memory minus MRC, 300 minus 0.12. Here we got the answers. Done. B Y on X, B X on Y. पहला काम, सबसे इंपॉर्टेंट काम हो गया हमारा। अब मेरे को दो चीज फाइंड करना है, X on Y, Y on X, both. तो when I am talking about X on Y, भैया is talking about B X on Y and भैया is talking about Y minus bar Y and X minus bar X. Exactly. If you remember the trick, how to remember the formulas in regression chapter, very easy. It's very easy. X minus, अच्छा बार x बार y तो हम निकाले ही नहीं, तुम ही लोग निकालो, मेरे को सीधा बता दो बार x और बार y कितना है। 13 एंड 41 बोल रहे बच्चे, 13 एंड 41। चलो 13 B X on Y minus 0.12 Y minus 41. So let's solve this. X minus 13 is equal to minus 0.12 Y minus 0.12 into 41. Minus minus plus हो जाएगा, ये 4.92 हो जाएगा, ये इधर आके प्लस होगा 17.92 minus 0.12 y. This is my equation x on y. So when I am talking about y on x, I am talking about byx, that is x minus bar x, y minus bar y. So it's y minus 41 is equal to by on x is 0.25 in negative and x minus bar x कितना था 13. So let's solve this also. 0.25 into 13, so आ रहा है 3.25 plus 3.25. Here we go. So let's transfer this here. This 44.25 minus 0.25x. Yes, ठीक है। तो ये मेरे को क्वेश्चन इक्वेशन निकालने बोला था, मैं निकाल दिया। अब मेरे को एक बात बताओ, क्वेश्चन बोल रहा है एस्टिमेट करो likely demand, demand price X है, डिमांड वाई है। Are you getting my point बच्चों? प्राइस एक्स है और डिमांड वाई है। क्वेश्चन बोल रहा है what is likely demand, demand when price is 20। मेरे को फटाफट से बताओ कौन इंडिपेंडेंट है यहां पर? यहां पर क्या प्राइस इंडिपेंडेंट है? यस। और क्या यहां पर डिमांड डिपेंडेंट है? तो इसका मतलब y डिपेंडेंट है, x डिपेंडेंट नहीं। तो मेरे को कौन सा इक्वेशन यूज होगा, x डिपेंडेंट ऑन y या y डिपेंडेंट ऑन x? कौन सा इक्वेशन यूज होगा बताओ?
It's x on y और y on x. Very good, y on x use होगा क्योंकि y is dependent upon x here in this question. So we are going to put the value of x on this equation, y dependent on x, that is demand dependent on price. So simply we are going to put the value of x here. X की वैल्यू 20 दी हुई है तो डालो यहाँ पर 44.25 minus 0.25 into 20. So what we are going to get, 0.25 into 20, 5 आ रहा है तो 44.25 minus 5, we are going to get 39.25 is the likely demand at the level of 20 price. Done? Yes. चलो अब इसको बच्चों पूरा नोट डाउन कर लो स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक, ठीक है बच्चों। अब देखो तुम लोग पूछ रहे हो भैया पूरा टेबल एग्जाम में बनाना पड़ेगा, तो मैं पूछ रहा हूँ कहाँ बनाओगे, कोई जरूरत नहीं पूरा टेबल बनाने की। ग्रॉस टोटल या मेमोरीज का यूज करेंगे एज द केस में भी, जिसमें भी तुम लोग कंफर्टेबल हो, या तो जीटी यूज करोगे और या तो मेमोरीज का यूज करोगे। हम लोग सिर्फ फाइनल वैल्यूज को निकालेंगे, फॉर्मूले में डालेंगे, आगे बढ़ जाएँगे, ठीक है। ये हम लोगों का सिंपल सा फंडा रहेगा, ठीक है। यहाँ पर कुछ बच्चे पूछ रहे हैं भैया वाई ऑन एक्स क्यों लिए हैं, तो मैं एक बार और बता देता हूँ, because demand is dependent upon price here and demand is Y, price is X, so that's why we have taken Y on X, because Y is dependent upon X here, ठीक है। So that's why we have taken this. Okay भैया चलो, now next question we are we are not going to do, you are going to do this, I am not going to involve here. This question you are going to do, I am giving you 5 minutes time to solve this question. Obtain करो एक रिग्रेशन इक्वेशन y on x और एस्टिमेट करो y जब x जो है वो 55 है from the following data. You are going to do it. I am giving you 5 minutes to solve this. 5 minutes क्यों? क्योंकि लिख लिख के सॉल्व करोगे, एग्जाम में करोगे, 1 मिनट के अंदर तुम लोग को सॉल्व करना है, ठीक है। अगर तुम लोग अब कंफर्टेबल हो कि तुम लोग बिना लिखे सॉल्व कर सकते हो, लाइक तुम लोग को सिग्मा एक्स निकालना है, सिग्मा वाई निकालना है, sigma x square, sigma y square निकालना है और ये करना है, ठीक है। तो अगर तुम लोग इस चीज में कंफर्टेबल हो, you can definitely do it directly, ठीक है बच्चा पार्टी। तुम लोगों का आंसर बहुत टू क्लोज है, पर विल डू दिस। पॉइंट का थोड़ा बहुत डिफरेंस आ रहा है तुम लोग का, 40, 50, 38, 60, 60, 65, 50 and 35. Find out why. 38, 60, 55, 70, 60, 48 and 30. Y on x हमको निकालना है जहां पर x is equal to है 55. Yes, yes, ठीक है। चलो तो हम निकालते हैं x square, y square और x y. We are going to do it directly, okay. From now onwards we are not going to write it in the whole table. 40 into is equal to memory plus 50 into is equal to memory plus 38 into is equal to memory plus 60 into is equal to memory plus 65 into is equal to memory plus 50 into is equal to memory plus 35 into is equal to memory plus MRC, that is 17,094. Is this your? तुम लोग भी बताते जाओ।
Nineteen thousand seven hundred and seventy three, yes, eighteen thousand one hundred and sixty. Okay done, yes. चलो अब हमको किस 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 चीजों की जरूरत है, बी वाई ऑन एक्स निकालना है, तो N sigma X Y minus sigma X into sigma Y upon N sigma X square minus sigma X का होल स्क्वायर। ठीक है, तो बेसिकली वाई स्क्वायर की जरूरत हमको नहीं है अभी क्वेश्चन में। इसका टोटल कितना आया, forty plus fifty plus thirty eight plus sixty plus sixty five plus fifty plus thirty five, three hundred thirty eight, thirty eight plus sixty plus fifty plus seventy plus sixty plus forty eight plus thirty, three hundred and sixty one. Is it good? Yes भैया। एन कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, seven into sigma X Y minus sigma X into sigma Y upon N sigma X square minus sigma X का whole square. Is it clear to you all? Yes. चलो सेवन इंटू अठारह हज़ार एक सौ साठ memory plus three thirty eight into three hundred sixty one memory minus M R C, तो यार है five one zero two only. Seven into seventeen thousand zero ninety four memory plus three thirty eight का square memory minus M R C, यार है फाइव फोर वन फोर, तो ये आ जाएगा मेरा five one zero two divided by five four one four, तो इट इज जीरो पॉइंट नाइन फोर। ठीक है, जीरो पॉइंट नाइन फोर आ गया मेरा वैल्यू बी वाई ऑन एक्स का। Now I need to form the equation. So when I'm talking about B Y on X, I'm talking about X minus bar X and Y minus bar Y. Simple trick to remember the formula. Students, you need to tell me what is the value of bar X and bar Y. In this position of time, I am not going to tell you the mean. चलो 338 को 7 से डिवाइड करो, 361 को 7 से डिवाइड करो, 48.28 और 51.57। तो हियर 51.57, 0.94, 48.28। चलो अब ये बस हो गया। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करना है मेरे को और x की वैल्यू मेरे को 55 डाल के सॉल्व करना है। तो x की वैल्यू यहाँ पर 55 पहले ही डाल देते हैं हम लोग, ठीक है, इज इक्वल टू, चलो 55 डाल के मैं सॉल्व कर रहा हूँ। 55 माइनस 48.28 इंटू करूंगा मैं 0.94, तो यार है 6.3168, तो y इज इक्वल टू हो जाएगा 6.3168 प्लस 51.57, 57.88। This is the exact answer of the question, 51, 57.88। ठीक है, डन। तो अब जिसका नहीं बना था वो कृपया करके नोट डाउन कर लो। ओके बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बोल रहा है find the mean of x and y variable and the coefficient of correlation between them from the given two regression equations. अच्छा, दो रिग्रेशन इक्वेशन दिए हुए हैं, मेरे को बताओ क्या मेरे पास कोरिलेशन फाइंड आउट करने का कोई फॉर्मूला है? हाँ है भैया, कहाँ है? ये रहा, B X on Y, B Y on X कहीं से अगर मिल जाए मेरे को तो मैं क्या कोरिलेशन फाइंड आउट कर सकता हूँ? फटाफट से सारे बच्चे बताएंगे। क्या मेरे को अगर ये दोनों कहीं से मिल जाए तो क्या मैं कोरिलेशन फाइंड कर सकता हूँ? यस, ठीक है। पर मीन कैसे निकलेगा? तो मैं तुम लोगों को एक बात बताना चाहता हूं कि आपने देखा नहीं नोट्स को। The intersection point of regression lines, जब कोई रिग्रेशन लाइन दिया रहता है उसका जो इंटरसेक्शन पॉइंट होता है वही उसके मीन होती है, वही उसकी क्या होती है? मीन होती है। इसका मतलब जब आप ये दोनों इक्वेशन को साइमल्टेनियस सॉल्व करोगे तो जो आपको आंसर मिलेगा एक्स और वाई का वो आपका क्या होगा? मीन होगा। आई बात समझ में? बोलो, two y minus x minus fifty is equal to zero, equation number one. Three y minus two x minus ten is equal to zero, equation number two. बच्चों ये दोनों का अगर आप साइमल्टेनियस सॉल्व करोगे, जैसे हम लोग इक्वेशन चैप्टर में सीखे थे, और एक्स और वाई की वैल्यू निकालोगे तो वही मीन की वैल्यू होगी, क्योंकि जहां पर ये दोनों टकराते हैं वही उनका मीन होता है, जहां पर दोनों रिग्रेशन लाइन टकराती है। तो चलो हम इसको साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लेते हैं। तो कैसे सॉल्व होगा? इसको इक्वेशन नंबर टू को इक्वेशन नंबर वन से माइनस कर दो, ठीक है। नहीं, फिर एलिमिनेट नहीं होगा, एलिमिनेट करना है मेरे को तो I am multiplying Equation number one with two, दो से मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो टू टू जा four y minus two x minus hundred is equal to zero. अब मैं इक्वेशन नंबर टू को इक्वेशन नंबर, अब मैं इक्वेशन नंबर वन को सॉरी टू से माइनस करूंगा, three y minus two x minus ten is equal to zero. चलो माइनस करो, तो माइनस करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा, ये दोनों तो कट जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, yes minus ninety is equal to zero. तो y is equal to कितना आएगा बच्चों, नाइन्टी आ गया, y की वैल्यू नाइन्टी आ गई। अब किसी भी इक्वेशन में जहां तुम्हारा मन वहां पर y की वैल्यू पुट करके x निकाल दो। तो इक्वेशन नंबर वन में ही पुट कर देते हैं, putting y is equal to ninety in equation number one. तो यहां मैं लिखता हूं two into ninety minus x minus fifty is equal to zero, one eighty minus x minus fifty is equal to zero. तो इसको इससे माइनस करो कितना हो जाएगा, one thirty minus x is equal to zero, so x is equal to one thirty, this is the value of x. तो अगर आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि ये y और x की वैल्यू है तो आप गलत फहमी में हो, ये मेरे बार x और बार y की वैल्यू है बच्चों, ठीक है। तो जहां पर ये इंटरसेक्ट करते हैं वहीं पर हमको ये वैल्यू मिलती है। तो मेरा बार x हो जाएगा वन थर्टी और मेरा बार y हो जाएगा ninety. First of all you, you are going to note this down, then I am going to tell you how we can find correlation as well. चलो बेटा, अब सबसे मेन गेम आया है क्वेश्चन का, एमसीक्यू में आने वाला हॉटेस्ट क्वेश्चन है ये, कोरिलेशन कैसे निकालोगे। तो सबसे पहले ये दोनों इक्वेशन को उठा के हम अपने नेक्स्ट वर्किंग मोड में लेके जाने वाले हैं। चलो let's take this both equations to the next page, copy paste. चलो अब देखो ध्यान से सुनना। अब मेरे को एक बात बताओ, मेरे को बी वाई ऑन एक्स चाहिए, बी एक्स ऑन वाई चाहिए, और वो इस इक्वेशन के अंदर है। देखियो ना इक्वेशन में बी वाई ऑन एक्स और बी एक्स ऑन वाई होता है, तो वो भी इस इक्वेशन के अंदर है। मुद्दा ये है, प्रॉब्लम ये है, सोचने का जो वो है टॉपिक है वो ये है कि बी वाई ऑन एक्स और बी एक्स ऑन वाई का इक्वेशन कौन सा है, वो हम लोग कैसे डिसाइड करें, तो वो हम लोगों को ट्रायल एंड एरर करके देखना पड़ेगा। तो इसीलिए हम एक बॉर्डर लाइन खींचते हैं यहाँ पर और हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि कैसे ट्रायल एंड एरर करेंगे। पहले केस में मैं ज्यूम करता हूं कि पहला वाला equation B Y on X है, मैं ज्यूम किया हूं इसको कि ये है मेरा, हम्म, कर क्या रहा हूं।
Let me assume in the first place that this is b y on x and b x on y second one. और दूसरे केस में मैं एज्यूम करता हूं ये b x on y है, b y on x है। अब भाई जिसका इक्वेशन है उसका इज इक्वल टू निकाल लेते हैं हम लोग। तो ये y on x है तो इसको मैं पहले y इज इक्वल टू के फॉर्मेट में ले लेता हूँ, इसको y इज इक्वल टू के फॉर्मेट में हम लोग ले लेते हैं। तो y इज इक्वल टू हो जाएगा x plus fifty upon two upon two, ठीक है। और इसको हम लोग x इज इक्वल टू के फॉर्मेट में ले लेते हैं, तो x इज इक्वल टू हो जाएगा three y minus ten upon two upon two. तो ये हो गया मेरा कन्वर्ट। वैसे यहाँ पर भी हम कन्वर्जन करेंगे, इसको x इज इक्वल टू के फॉर्मेट में लेते हैं क्योंकि x ऑन y है तो x इज इक्वल टू निकालना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा मेरा two y minus fifty upon two upon, नहीं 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 ठीक तो है, ये बस हो जाएगा टू वाई माइनस फिफ्टी बस हो जाएगा x इज इक्वल टू। और यहाँ पर y इज इक्वल टू निकाल लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा y is equal to two x plus ten upon three upon three. Okay, getting my point और नॉट? फटाफट से बताओ, इतना सबको समझ में आ गया? मैंने पहले एज्यूम किया कि पहला इक्वेशन y ऑन x हो सकता है, दूसरा x ऑन y हो सकता है। मैंने उसका उल्टा एज्यूम किया नेक्स्ट वाले में, ट्रायल एंड एरर करके देखना ही पड़ेगा, और कोई तरीका नहीं है इसको सॉल्व करने का। फिर y ऑन x इक्वेशन को मैंने y इज इक्वल टू निकाल लिया, x ऑन y इक्वेशन को मैंने x इज इक्वल टू निकाल लिया। वैसे यहां पर x ऑन y इक्वेशन को मैंने x इज इक्वल टू निकाल लिया और y ऑन x को मैंने y इज इक्वल टू निकाल लिया, ठीक है। अब मेरे को एक बात बताओ फटाफट से, कोई भी एक रैंडम क्वेश्चन के एग्जांपल में हम लोग आते हैं, मेरे को एक बात बताओ, ये कौन सा इक्वेशन है? छोड़ो इसको, छोड़ो, ये कौन सा इक्वेशन दिख रहा है? सारे बच्चे बताएंगे ये कौन सा इक्वेशन दिख रहा है, बोलो। X ऑन y, और ये वाला y ऑन x। अगर तुम गौर से देखो, ध्यान से देखो, x ऑन y को मैंने x इज इक्वल टू निकाला है, जो कि मैंने उस क्वेश्चन में भी किया है। यहां पर जो b x ऑन y था, क्या वो एज इट इज मल्टीप्लाई होके y के साथ बैठा हुआ है? फटाफट से बताओ, जो b x ऑन y था वो एज इट इज मल्टीप्लाई होके y के साथ बैठा हुआ है, वही एग्जैक्ट फिगर, एग्जैक्ट फिगर यहां y के साथ मल्टीप्लाई होके बैठी हुई है। बोलो हाँ, बोलो हाँ। वैसे ही यहां पर देखो, जब y ऑन x चल रहा था, क्या चल रहा था? Y ऑन x, तो क्या b y on x as it is multiply होके यहां पर x के साथ बैठा हुआ है? एज इट इज यहां पर मल्टीप्लाई होके x के साथ बैठा हुआ है? यस। तो इससे मेरे को एक बात समझ में कि मेरा जब y ऑन x है तो इधर x के साथ में जो चिपक के बैठा रहेगा वो b y on x रहेगा, और जब x ऑन y रहेगा तब जो इधर y के साथ चिपक के बैठा रहेगा वो क्या होगा? B y on x रहेगा। मतलब सिंपल शब्दों में आपको कोएफिशिएंट को ढूंढना है, कोएफिशिएंट ही आपका b y on x और b x on y होगा। तो यहां पर देखो कोएफिशिएंट ये रहा एक्स के साथ चिपका हुआ है और यहाँ पर कोएफिशिएंट ये रहा, वैसे यहाँ पर कोएफिशिएंट ये रहा और यहाँ पर कोएफिशिएंट ये रहा। तो मुझे मिला ये वाला इक्वेशन कौन सा है, वाई ऑन एक्स है, तो मुझे बी वाई ऑन एक्स मिला वन बाय टू और मुझे बी एक्स ऑन वाई मिला थ्री बाय टू। वैसे ही मेरे को बी एक्स ऑन वाई मिला टू और मेरे को बी वाई ऑन एक्स मिला two by three. Is it clear to you all? Easy, बहुत ईजी है बेटा, अंडरस्टैंडिंग वाली बात है। जो कोएफिशिएंट है वही मेरी वैल्यूज है, जो कोएफिशिएंट है वही मेरी वैल्यूज है। अब मेरे को बताओ फटाफट से सारे बच्चे, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, ये भी और ये भी पॉजिटिव। जब मैं आर इज इक्वल टू निकालूंगा तो मैं प्लस में लूंगा। मैं ये देखो यहाँ लिख के भी रखा हूं, ये देखो if B x on Y और बी वाई ऑन एक्स दोनों पॉजिटिव है तो आपको पॉजिटिव साइन लेना है, और अगर दोनों नेगेटिव है तो आपको नेगेटिव साइन लेना है। मैंने यहाँ पर लिखवा के भी रखा है, ठीक है बच्चों। तो आर इज इक्वल टू मैं ले रहा हूँ दोनों में positive, root over B Y on X into B X on Y, root over B Y on X into B X on Y. यहां पर देखो plus one by two into three by two. Answer बताओ मेरे को इसका, और इसका भी आंसर बताओ, पहले और दूसरे का आंसर बताओ मेरे को। पहले का आंसर ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स और दूसरे का आंसर ज़ीरो पॉइंट एट सेवन, ठीक है। और दूसरे का answer four divide by three का रूट करो ना बेटा direct, one point one five, one point one five, ठीक है, क्लियर। अब मेरे को तुम लोग बता दो कौन सा आंसर सही है, मैं कुछ नहीं बोलता। कौन सा आंसर सही है तुम लोग बता दो, और कौन सा गलत है। फर्स्ट वाला सही है, कैसे पता चला? फर्स्ट वाला आंसर सही कैसे पता चला भैया? क्योंकि आपने ही हमें सिखाया है कोरिलेशन की वैल्यू माइनस वन से प्लस वन की रेंज में होनी चाहिए, और ये उस रेंज को तोड़ दी है तो ये कोरिलेशन हो ही नहीं सकता। ये है आंसर। इसका मतलब मेरी ये वाली अजम्पशन सही है कि पहला equation B Y on X है और दूसरा equation B X on Y है, और यही एक सिंगल तरीका है इसको निकालने का। इसमें तुम लोगों को इतना लिखना तो पड़ेगा नहीं, तुम लोग तो सॉल्व करोगे कैलकुलेटर पे, पर इस टाइप के क्वेश्चन एमसीक्यू में डेफिनेटली आते हैं, इस टाइप के ही आते हैं। और ये एक सिंगल तरीका है निकालने का कोरिलेशन। कि आपको इक्वेशन को ट्रायल एंड एरर करके देखना है। आप पहले B Y on X assume करो, फिर B X on Y assume करो और वाइस वर्सा, और आप वैल्यूज को डाल के देखो रूट के अंदर। अगर आंसर आ रहा है कोरिलेशन के दायरे के अंदर तो आंसर आपका सही है, अगर नहीं आ रहा है मतलब गलत है। अब बच्चे यहाँ पर एक डाउट पूछते हैं कि भैया कभी अगर ऐसा हुआ कि दोनों आंसर दायरे के अंदर आ गया तब क्या करेंगे? बोलो, क्या तुम्हारे मन में डाउट आया?
कि अगर दोनों भी आंसर दायरे के अंदर आ गए तो क्या करेंगे? आया? यस। तो ये डाउट ही गलत है क्योंकि दोनों आंसर कभी भी दायरे के अंदर आएगा ही नहीं, नेवर नहीं आएगा, एक बार भी नहीं आएगा। एक ना एक आंसर दायरे के बाहर होगा ही होगा, वन के ऊपर या माइनस वन के नीचे, ठीक है। और उससे तुमको ऑटोमेटिक पता चल जाएगा कि ये आंसर कोरिलेशन नहीं है। हंड्रेड परसेंट केस में ऐसा होगा कि एक आंसर सही आएगा और एक आंसर गलत आएगा, ठीक है। क्लियर है सबको? If yes then note this down. Mean of X Y निकालने के लिए बोला है, कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकालने के लिए बोला है क्वेश्चन ने, ठीक है। तो ये मेरे पास दो इक्वेशंस यहाँ पर प्लॉटेड है। अब देखो, चलो अब हम लोगों को सबसे पहले इंटर, इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना है ताकि हम लोग डिसाइड कर सके what is going to be the mean of X and Y. Intersection point निकालने के लिए यहाँ पर मेरे को ट्वेंटी एक्स दिख रहा है, तो अगर मैं इक्वेशन नंबर वन को फाइव से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे को ट्वेंटी एक्स मिल जाएगा। Twenty x twenty five Y plus thirty three into five one sixty five is equal to zero, ठीक है। अब इसको और इसको अपन आपस में माइनस कर देंगे, ठीक है। तो ये ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी तो भाई खत्म हो जाएगा, माइनस नाइन है यहाँ पर तो प्लस लग जाएगा, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन, तो इट्स सिक्सटीन वाई, और यहाँ पर लग जाएगा माइनस, तो ये कितना हो जाएगा one sixty five minus one hundred seven, ये हो जाएगा minus fifty eight is equal to zero. तो कहना ही से sixteen y is equal to fifty eight, और we can say fifty eight upon sixteen. तो what is going to be the value of y बच्चों? Come on, is it three point six two five? क्या आपको भी यही आंसर मिला है? नहीं मिला है, कैसे? Five hundred twenty five, thirty three into five, one sixty five, one sixty five minus hundred and seven, fifty eight, और twenty five minus nine is sixteen भैया, और टू सेवेंटी टू। अच्छा sorry, yes yes you are right बच्चों, भैया माइनस माइनस प्लस होता है भैया, क्या मजाक कर रहे हो आप, सही बात है। टू हंड्रेड एंड सेवेंटी टू हो जाएगा, तो ये टू सेवेंटी टू इधर आ जाएगा, टू सेवेंटी टू अपॉन सिक्सटीन हो जाएगा, तो two seventy two divided by sixteen ये हो जाएगा सत्रह। Okay, seventeen is the value of y, यानी कि मीन ऑफ वाई सेवनटीन हो गया। अब ये सेवनटीन की वैल्यू कहीं पर भी डाल दो, सेवनटीन इंटू फाइव, ठीक है, और ये माइनस में है तो ये minus thirty three, fifty two divided by four, is it x is equal to thirteen guys?
X is equal to thirteen, yes. तो ये मेरे को मीन मिल गया बहुत सिंपल साइमल्टेनियस सॉल्व करने से। अब मैं एजम्पशन लेता हूं कि मेरा equation number one B Y on X है। इक्वेशन नंबर वन को मैं बी वाई ऑन एक्स ले रहा हूं और इसको बी एक्स ऑन वाई ले रहा हूं। तो बी वाई ऑन एक्स अगर मैं लूंगा तो ये हो जाएगा four x plus thirty three upon five upon five is equal to Y, Y on X. और एक्स ऑन वाई अगर अपन लेंगे तो ये कितना हो जाएगा मेरा X is equal to nine Y plus hundred and seven upon twenty upon twenty. तो क्या मिल गया मेरे को, ढूंढ के बताओ। ये देखो, ये एक्स के साथ और ये वाई के साथ, तो ये हो जाएगा root over four by five into nine by twenty, four into nine divided by five divided by twenty, इसका रूट निकाल दो तो ये जीरो पॉइंट सिक्स पहली बार में आ गया आंसर। बोलो तुम्हारा भी यही आया है, तुम्हारा भी यही आया है बच्चों? यस, सिंपल बेटा सिंपल, बताओ एक ही बार में आ गया। मैं हमेशा बोलता हूँ पहले वाले इक्वेशन को B Y on X assume करो, नहीं पता क्यों, बट नाइन्टी परसेंट केस में सही निकल जाता है, नहीं पता ऐसा क्यों है, पर मोस्ट ऑफ द केसेस में सही निकल जाता है, नहीं पता कैसे। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स हम लोग करने जा रहे हैं। तुम लोग को बन गया होगा, तुम लोग को आंसर चेक करना है और बस मेरे को आंसर्स बोलते जाने हैं जब जब मैं तुमसे पूछते जाऊंगा, ताकि मेरे को भी एक वैलिडेशन रहे कि हाँ भाई मेरे साथ साथ में नहीं चल रहे, मेरे से पहले कर, कर चुके हैं। चलो फॉलोइंग टेबल शो कर रहे हैं सेल्स और एडवर्टीजमेंट। क्या बोल रहा है, कोरिलेशन कोएफिशिएंट यानी कि R is equal to zero point nine दिया हुआ है, ठीक है। बोल रहा है एस्टिमेट करो likely sales for a proposed advertisement expenditure of दस करोड़। फटाफट से सारे बच्चे मेरे को बताएंगे एडवर्टीजमेंट डिपेंडेंट है और इंडिपेंडेंट है, क्या है? Advertisement that is Y is dependent और इंडिपेंडेंट? बोलो। वेरी गुड बच्चों, इंडिपेंडेंट। और sales that is X is dependent on advertisement. Here it is mention, ये देखो पढ़ लो। What is likely sales, sales कितनी होगी, क्या बोल रहा है क्वेश्चन, सेल्स कितनी होगी जब दस करोड़ का एडवर्टीजमेंट करूंगा। तो बताओ एडवर्टीजमेंट दिया हुआ है, इंडिपेंडेंट आदमी है, पर सेल्स कितनी होगी निकालो। सेल्स डिपेंडेंट है ऑन एडवर्टीजमेंट, तो simply we can say X is dependent upon Y. ये एक्स है, ये वाई है। बार एक्स मेरे को दिया हुआ है फोर्टी, बार वाई मेरे को दिया हुआ है सिक्स, एस डी ऑफ एक्स मेरे को दिया हुआ है टेन और एस डी ऑफ वाई मेरे को दिया हुआ है one point five. Is it clear to you all? और मेरे को निकालना है कि जब y is equal to ten crore है तो x is equal to कितना होगा। मेरे को क्वेश्चन में ये फाइंड आउट करके निकालना है, ठीक है। So what we are going to find, x on y. Why? Because x is dependent upon y, sales is dependent upon advertisement, so x is dependent upon y. So we are going to find x on y, and when bhaiya is talking about x on y, bhaiya is talking about bx on y, that is y minus bar y and x minus bar x.
तो here we go with x minus bar x is equal to B x on y. फटाफट से सारे बच्चे बताएंगे कौन सा फॉर्मूला यूज होगा। क्या आपको क्वेश्चन में एसडी दिया हुआ है? एसडी, हाँ एसडी वाला फॉर्मूला यूज होगा, R into S D of x upon S D of Y. तो R into S D of x upon S D of Y. Y, अच्छा वाई की वैल्यू मेरे को टेन सी आर दी हुई है तो मैं इसको डाल दे रहा हूं यहाँ पर टेन करोड़ माइनस बार वाई कितना है, सिक्स है। तो let's find this out by solving this equation. Simply ten into point nine divided by one point five, six आ गया ये, ten minus six is four into six is thirty, ten minus six is four into six is twenty four and उधर जाके प्लस हो जाएगा प्लस फोर्टी। तो क्या ये x is equal to sixty four आ रहा है बच्चों तुम्हारा भी? फटाफट से बताओ, आ गया सिक्सटी फोर? बताओ। हाँ भैया आ गया, गुड टू गो। जिसका नहीं हुआ है कृपया करके नोट डाउन कर लो, और जिसका हो गया कोई बात ही नहीं है, कोई बात ही नहीं है, कोई मुद्दा ही नहीं है डिस्कशन का। बोल रहा है दो सीरीज है इंडेक्स नंबर की, P for price index and S for stock for commodity. Mean और standard deviation of P are hundred and eight और एस का one hundred three and four. Correlation coefficient zero point four. With this data obtain करो regression line P on S. मैं नहीं करा रहा, मैं नहीं करा बेटा। R S D of x S D of Y वाला formula, R S D of Y S D of x वाला फॉर्मूला, बस। क्या था इसमें? रिग्रेशन लाइंस ड्रॉ करने बोल रहे हैं, हम नहीं कराएंगे, नॉट एट ऑल। बोल रहा है five, five pair of the observation following result obtain, sigma x sigma y sigma x square sigma y square sigma x y. Equation of the lines of regression बताओ और एस्टिमेट करो value of x on the first line when y is equal to twelve and value of, एक बार एक्स ऑन वाई निकालना है, एक बार वाई ऑन एक्स निकालना है, कराना पड़ेगा? यू रियली फील लाइक कराना पड़ेगा? नो, नहीं। चलो बोल रहा है दो रिग्रेशन लाइंस है, एक सेकंड रुक जाओ, ओप्स बैटरी लो। बच्चों देखो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो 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 क्वेश्चन में आ जाओ, एक मिनट रुको, पेंसिल कनेक्ट करने दो। चलो देखो कौन से क्वेश्चन तक हमारा हो गया था, क्वेश्चन नंबर नाइन देखो। बोल रहा है दो रिग्रेशन लाइन है three x plus two y is equal to twenty six और six x plus three y is equal to thirty one. बोल रहा है कोरिलेशन कोएफिशिएंट निकाल के बताओ। कोरिलेशन कोएफिशिएंट का फॉर्मूला होता है R is equal to root over B y on x into B x on y होता है, ठीक है। पॉजिटिव अगर ये दोनों पॉजिटिव आए तो, और नेगेटिव अगर ये दोनों नेगेटिव आए तो। अब मेरे पास ये दो इक्वेशन है, मेरे को करके देखना पड़ेगा trial and error. Three x plus two y is equal to twenty six.
and six x plus three y is equal to thirty one. चलो पहले वाले को b y on x assume करते हैं और दूसरे वाले को b x on y assume करते हैं। तो अगर मैं इसको b y on x assume कर रहा हूँ तो मेरे को y इज इक्वल टू निकालना पड़ेगा, जो कि आ जाएगा twenty six minus three x upon two upon two. मेरे को सिर्फ इससे मतलब है। और इजी इसको x इज इक्वल टू लेते हैं तो ये हो जाएगा thirty one minus three y upon six upon six. अभी मेरे को इससे मतलब है। ओ शिट, मैंने रबड़ ले लिया। Thirty one upon six minus three y upon six, three upon six. Okay, तो मैं थ्री बाय टू ले लेता हूँ बी वाई ऑन एक्स को, और बी एक्स ऑन वाई को हम ले लेते हैं three by six. We are going to find r, that is three by two into three by six. I think नहीं आएगा, नाइन सिक्स टू जा ट्वेल्व रूट। ओके आ गया जीरो पॉइंट एट सिक्स है आंसर। बोलो तुम्हारा भी आ गया? बोलो माइनस में होगा आंसर। यस, यहां पर देखो माइनस लगा है, यहां पर भी माइनस लगा है, तो इसलिए आंसर अपना माइनस में होगा। ठीक है, दोनों माइनस में है ना, माइनस भी लेते हैं हम लोग। ठीक है, इजी। ओके नेक्स्ट, एक लेबोरेटरी एक्सपेरिमेंट के अंदर correlation research study, the equation of the two regression line found हुआ ये और ये। बोल रहा है मीन निकालो, also work out the regression coefficient correlation between two variable. निकाल लोगे क्या? क्या क्या निकालना है? बार एक्स बार वाई निकालना है, b y on x b x on y निकालना है और आर निकालना है। इतनी चीज निकालनी है आपको। ठीक है, हाँ भैया निकाल लेंगे। यहां पर भी रिग्रेशन कोएफिशिएंट यानी कि बी वाई ऑन एक्स और बी एक्स ऑन वाई निकालने बोल रहा है और कोरिलेशन। अरे भैया कोरिलेशन निकाल रहे हैं तो b y on x b x on y तो डिफॉल्ट केस में निकालेंगे, तो बोलने की जरूरत नहीं है, हम खुद ही निकाल देंगे। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर मैं तुम लोग को बता रहा हूँ। आर की वैल्यू बता देता हूँ, अगर आर की वैल्यू सही है मतलब सब सही है। जीरो पॉइंट एट सिक्स सिक्स है। Question number ten, zero point eight six six, yes. Question number eleven बच्चों, R is equal to zero point four zero eight two, very good, सही है। ठीक है, चलो अब हम लोगों को क्वेश्चंस करने हैं रिग्रेशन के। फटाफट से सारे बच्चे सेवेंथ का आंसर मेरे को बताएंगे। रिग्रेशन एनालिसिस किससे कंसर्न्ड है? स्टैब्लिश करेंगे एक मैथमेटिकल रिलेशनशिप दो वेरिएबल के बीच में, एक्सटेंट ऑफ एसोसिएशन भी मेजर करेंगे, प्रिडिक्ट करेंगे value of dependent variable for a given value of the independent variable, या बोथ ए और सी, या बोथ ए और सी।
बताओ बच्चों, इसका आंसर डी है और तुम लोग सही बोल रहे हो, इसका आंसर डी है। हम लोग पहले मेरे को एक बात बताओ बेटा, तुम तब तक डिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू निकाल पाओगे क्या जब तक तुम रिलेशनशिप फॉर्म नहीं कर लेते? बेटा जब तक रिलेशनशिप मैं फॉर्म नहीं कर लेता तब तक मैं वैल्यू फाइंड आउट कैसे करूँगा डिपेंडेंट वेरिएबल की, है ना? तो पहले हम लोग रिलेशनशिप फॉर्म करते हैं कि ये दोनों के बीच में लाइन बनाते हैं ना, लाइन वही तो है रिलेशनशिप कि बी का वाई, वाई ऑन एक्स के साथ क्या रिलेशन है या एक्स ऑन वाई का क्या रिलेशन है। उसके बाद हम लोग उसकी वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो वैल्यू बेटा हम तब फाइंड आउट कर पाएँगे जब हम रिलेशनशिप फॉर्म कर पाएँगे। तो इसका आंसर डी होगा। ओके यस भैया। नेक्स्ट ये देखो यहाँ से 32 नंबर क्वेश्चन बताओ फटाफट से सारे बच्चे 32 क्वेश्चन पढ़ेंगे मेरे साथ साथ में। बोल रहा है there are two variable x and y, then the number of regression equation. बताओ दो वेरिएबल के कितने रिग्रेशन इक्वेशन बनते हैं? दो वेरिएबल का क्वेश्चन है एक्स और वाई, कितने रिग्रेशन? बेटा दो रिग्रेशन इक्वेशन बनते हैं, बात खत्म। चलो 33 बताओ। बोल रहे हैं since blood pressure of a person dependent upon age we we need consider, कि क्या कंसिडर करेंगे? Blood pressure dependent upon age consider करेंगे या age dependent upon blood pressure consider करेंगे? बताओ ब्लड प्रेशर एज के कारण होता है या एज ब्लड प्रेशर के कारण होती है? डेफिनेटली ब्लड प्रेशर एज के कारण होता है, ब्लड प्रेशर एज के कारण होता है। चलो 34 बताओ, method applied for deriving the regression equation is known as. Regression equation को डिराइव करने के लिए कौन सा मेथड यूज होता है? तो आई थिंक तुम लोग रिजेक्शन मेथड लगा के यहाँ सही आंसर ला सकते हो, रिजेक्शन मेथड लगा के। सोचो बेटा, सबका आंसर गलत है। लीस्ट स्क्वायर मेथड यूज होता है, लीस्ट स्क्वायर मेथड यूज होता है। कॉन्करेंट डेविएशन तो है ही नहीं, प्रोडक्ट मूवमेंट तो है ही नहीं, दोनों पिछले चैप्टर की बातें हैं, ठीक है, मतलब कोरिलेशन की बातें हैं। नॉर्मल इक्वेशन थोड़ी होता है, नॉर्मल इक्वेशन क्या होता है पता है तुम लोगों को? जो basic single variable basic equation होता है उसको नॉर्मल इक्वेशन बोलते हैं। Least square, least square method apply होता है। तुम्हारे बुक की थ्योरी में भी ये बात लिखी हुई है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, least square method is applied here. Are you getting my point? Yes भैया। 35, इसको याद रखना ना। बोल रहा है the difference between the observed value and the estimated value in regression analysis is known as error, residue, deviation, A और बी। ए और बी दोनों में से कुछ भी। क्या बोलते हैं? Difference between the observed value and the estimated value.
वेरी गुड। वैसे इसका आंसर तुम लोग को पता नहीं होगा, जो कुछ बच्चे गलत आंसर देंगे इसीलिए इसको हम लोग एरर भी बोलते हैं और रेसिड्यू भी बोलते हैं। डी है इसका आंसर, ठीक है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। ओके नेक्स्ट 36 बताओ, बोल रहा है error in case of regression equation are may be positive, may be negative, may be zero और may be all of these. बताओ एरर पॉजिटिव भी हो सकता है क्या, नेगेटिव भी हो सकता है क्या, जीरो भी हो सकता है क्या, ऑल ऑफ दीस हो सकता है, या इनमें से कोई एक? वेरी गुड, किसी भी प्रकार का एरर हो सकता है यार, एरर ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, हो सकता है एरर ना हो, जीरो एरर का मतलब एरर ही नहीं है, ठीक है। बोल रहा है regression line y on x कैसे डिराइव होता है, बताओ। Minimization of vertical distance in the scatter diagram, minimization of horizontal distance in the scatter diagram, both A और बी, ए और बी, एंड बी और और बी, एंड बी मतलब दोनों, और बी मतलब या तो ए या तो बी। बताओ वाई ऑन एक्स, ये याद रखना, ये मेरा वाई एक्सिस होता है, एक्स एक्सिस, और ये वर्टिकल डिस्टेंस होता है। तो जो भी तुम्हारा स्कैटर डायग्राम होगा उससे वर्टिकल डिस्टेंस और ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होता है, जो भी तुम्हारा स्कैटर डायग्राम होगा उससे हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस। तो बताओ उस हिसाब से डिराइव्ड बाय, बच्चों क्या मैं बोल सकता हूँ here y is dependent upon x, तो x is going to be constant. बताओ x is going to be constant, yes. तो कैन आई से यहां पर हम बोल सकते हैं कि हम लोगों को vertical distance in a scatter diagram जब हम देखेंगे तो हम वर्टिकल डिस्टेंस इसलिए देखेंगे क्योंकि वर्टिकल डिस्टेंस डिनोट कर रहा है, वर्टिकल डिस्टेंस डिनोट कर रहा है वाई एक्सिस को। ये देखो यहाँ वर्टिकल डिस्टेंस, इसलिए हम लोग ए को देखेंगे, ठीक है। बहुत लॉजिकल सा क्वेश्चन है, थ्योरी क्वेश्चन है ऑल्दो, बट तुम लोग डायग्रामेटिकली भी समझ, समझ सकते हो इस चीज को। तो इसलिए हम वर्टिकल डिस्टेंस देखेंगे स्कैटर डायग्राम से, हॉरिजॉन्टल नहीं, वर्टिकल डिस्टेंस, क्योंकि y is dependent upon x। अच्छा इसका उल्टा क्वेश्चन भी आ सकता है एग्जाम में, x ऑन y भी आ सकता है, तो उसमें तुम लोग आंसर टिक करोगे हॉरिजॉन्टल। क्लियर है सबको? क्योंकि देखो y डिपेंडेंट अपॉन x है मतलब y की वैल्यूज चेंज होंगी, y की value, but x dependent on y होगा तब x की वैल्यूज चेंज होंगी। आई बात समझ में? यस भैया। दो लाइन है रिग्रेशन बिकम्स आइडेंटिकल व्हेन, बताओ आइडेंटिकल कब हो जाएंगे ये? 38 बताओ कब ये आइडेंटिकल हो जाएंगे? जब r 1 के बराबर होगा, जब r माइनस वन के बराबर होगा, जब r 0 के बराबर होगा, या a और b होगा।
क्वेश्चन ये देखो, आइडेंटिकल कब हो जाएंगे, तो मैं तुम लोग को बताता हूं। दो रिग्रेशन लाइन जब परपेंडिकुलर होती है, क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है, तब आर जीरो हो जाता है। क्या हो जाता है, फटाफट से बोलो, आर क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। और जब दो रिग-, जब दो रिग्रेशन लाइन एक दूसरे के साथ आइडेंटिकल हो जाती है, आइडेंटिकल और पॉजिटिव रहती है, सेम डायरेक्शन में चलती है, तो आर वन हो जाता है। और जब दो रिग्रेशन लाइन आइडेंटिकल होके नेगेटिवली रिएक्ट करती है तो आर माइनस वन हो जाता है। तो जब तुमसे क्वेश्चन पूछेगा कि दो रिग्रेशन लाइन कब आइडेंटिकल हो जाएगी, तब तुम बोलोगे जब आर वन होगा या आर माइनस वन होगा। बट एक और क्वेश्चन पूछेगा कि दो रिग्रेशन लाइन परपेंडिकुलर कब हो जाएगी, तो आप क्या बोलोगे, जब आर जीरो हो जाएगा। आई बात समझ में? थ्योरी का क्वेश्चन है बच्चों, बोलो। इस एक, एक काम करो ना, इसको नोट करके रखो, तुम लोग नोट कर लो इसको। Theoretical questions you need to note guys, because आपको प्रॉब्लम करेंगे, आपको प्रॉब्लम करेंगे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आने वाले समय में। भैया r is equal to minus one, r is equal to one कब होगा? सुनो मेरी बात, ये दो रिग्रेशन लाइन है, ये एक दूसरे के ऊपर आ जाएंगी और जब सेम डायरेक्शन में जाएंगी, एक दूसरे के ऊपर आ गई और सेम डायरेक्शन में जाएगी, तो you can say the relationship is positive. बोल सकते हैं? बोलो, रिलेशनशिप इज पॉजिटिव, एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, तब होता है r is equal to one. तब क्या होता है, r is equal to one. But जब दो रिग्रेशन लाइन आपस में एक दूसरे से कोइंसाइड हो जाएंगी, ये देखो दो रिग्रेशन लाइन है आपस में एक दूसरे के ऊपर, एक के ऊपर एक आ गई है, बट जा रही दोनों अलग डायरेक्शन में, जा रहे दोनों अलग डायरेक्शन में। यहां पर दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रहे थे, पर यहां पर दोनों अलग डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो इस सिचुएशन में r is equal to minus one है, इस सिचुएशन में r is equal to one है, बट उससे मेरे को फर्क नहीं पड़ता। फर्क ये पड़ता है कि दोनों रिग्रेशन लाइन आपस में आइडेंटिकल हो गई है, कोइंसाइड हो गई है। कोइंसाइड और आइडेंटिकल तुम इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हो, ठीक है। तो तब तुम्हारा क्या हो जाएगा, मैं लिखवा देता हूँ, चलो भी लिखते जाओ लिखते जाओ लिखते जाओ लिखते जाओ। R is equal to one and r is equal to minus one when the two regression lines are coincide and identical, r is equal to 0.
When two regression lines are perpendicular to each other. लिख लो इसको। R is equal to one या माइनस वन तब होगा जब दो रिग्रेशन लाइन आपस में कोइंसाइड हो जाएंगी, और r is equal to zero तब होगा जब दो रिग्रेशन लाइन आपस में परपेंडिकुलर हो जाएगी। मैं ऐसे लिख भी देता हूँ ना, ये देखो, ये एक रिग्रेशन लाइन है मेरी और ये मेरी दूसरी रिग्रेशन लाइन है, एक के ऊपर एक है ना, वो लो, अपने आप ऊपर चढ़ गया, वैसे वैसे अपने आप ही ऊपर चढ़ गया। दो लाइन है ना यहाँ पर, ये समझ जाना तुम लोग, ये ऊपर क्यों चढ़ गया उसके। अब इसको एक दूसरे के पास लाते हैं। लो चलो नोट कर लो इसको बच्चों, इसको बनाओ। ये दो अलग अलग लाइनें, इसको बस ध्यान में रखना। ये देखो, और ये लाइनें एक के ऊपर एक होती है। मैं ऐसे अलग अलग इसलिए बनाया हूं ताकि तुम लोगों को समझ में आए कि ये दो अलग, कोइंसाइड का मतलब होता है एक के ऊपर एक, और ये है परपेंडिकुलर, ये लाइन अलग है ब्लैक वाली और पर्पल वाली लाइन अलग है, ठीक है। तो जब r is equal to zero होगा समझ जाना रिग्रेशन लाइन परपेंडिकुलर है, और जब r माइनस वन या वन होगा तो समझ जाना रिग्रेशन लाइन कोइंसाइड कर रही है एक दूसरे को, एक के ऊपर एक चल रही है, को किसी भी डायरेक्शन में चल रही हो, एक साथ चल रही होगी तो पॉजिटिव, उल्टा उल्टा चल रही होगी तो नेगेटिव। क्लियर? यस, ओके। चलो थर्टी नाइन बताओ, थर्टी नाइन बताओ, लिखो बेटा जल्दी लिखो, हो गया? ओके चलो। What are the limits of the two regression coefficient? दो रिग्रेशन कोएफिशिएंट की लिमिट्स क्या होती है बताओ, फटाफट से बताओ। बताया था ना तुम लोगों को, क्या कोई लिमिट नहीं होती है, या पॉजिटिव होना चाहिए, ये एक पॉजिटिव या अदर नेगेटिव। देखो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव तो हो ही नहीं सकता, ये तो इसको तो काट ही दो, क्योंकि मैं स्टेटमेंट लिखवाया था बी वाई ऑन एक्स और बी एक्स ऑन वाई और आर तीनों या तो पॉजिटिव होंगे या तो नेगेटिव होंगे, साइन अलग हो ही नहीं सकता। But yes, product of the regression coefficient must be numerically less than unity. हमेशा ये चीज ध्यान में रखना कि वन से कम होगा। इसका सिंपल रीजन क्या है मेरे को बताओ, इसका डायरेक्ट रीजन नहीं है, पर अपने पास इसका रीजन एक दूसरे फॉर्मूले से मिल चुका है ऑलरेडी। कौन सा फॉर्मूला? अपना r is equal to B Y on X और बी एक्स ऑन वाई का फॉर्मूला। अगर आप ये दोनों को मल्टीप्लाई करोगे और आंसर वन से बड़ा आया तो आपका रूट जो है आर की वैल्यू गलत दे देगा। बोलो हाँ, बोलो ना हाँ।
यस, तो इसीलिए बी वाई ऑन एक्स और बी एक्स ऑन वाई को जब भी आप मल्टीप्लाई करोगे तो इट शुड बी, ऑप्शन ही नहीं अपने पास, it should be less than unity, 1 से कम होना चाहिए, ठीक है। तो न्यूमेरिकली हम लोग बोल सकते हैं कि ये एक फैक्टर है, डायरेक्टली कोई इसका वो नहीं है, बट इनडायरेक्टली आर के कारण ये इसका रीजन बन जाता है, ठीक है। यस भैया, चलो next, the regression coefficient remain unchange due to, बता दो फटाफट से भाई, फटाफट से बता दो। ओरिजिन स्केल बोथ ए और बी, ए और बी। रिग्रेशन कोएफिशिएंट को किससे फर्क नहीं पड़ता? वेरी गुड, ओरिजिन से फर्क नहीं पड़ता। चलो 41 बताओ, बोल रहा है अगर coefficient of correlation between two variable zero point zero point nine है, then the coefficient of determination R square 1 minus R square, तो पॉइंट नाइन का स्क्वायर कितना होगा? 0.81, कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन, ठीक है। 42 बता दो बच्चों, बोल रहा है if the coefficient of correlation between two variable 0.7 है, percentage of variation unaccounted for बताओ, कितना परसेंट हमने अकाउंट नहीं किया ये बताओ। 70% नहीं अकाउंट किया, आधे बच्चे बोल रहे हैं, आधे बच्चे 30 बोल रहे हैं, आधे बच्चे सी बोल रहे हैं। भाई इतना वेरिएशन कैसे आंसर, इतना कंफ्यूजन, अनअकाउंटेड। बहुत बढ़िया बात है, बच्चों ने पकड़ लिया बेटा। कोएफिशिएंट ऑफ नॉन डिटर्मिनेशन निकालेंगे। नॉन डिटर्मिनेशन का मतलब ही क्या होता है कि हम डिटरमाइन नहीं कर पाए। क्या होता है उसका मतलब कि हम डिटरमाइन, तो जो चीज मैं डिटरमाइन ही नहीं कर पाया उसको मैं अकाउंट कर पाऊंगा क्या बताओ? जो चीज मैंने डिटरमाइन ही नहीं कर पाई उसको मैं अकाउंट कर पाऊंगा? इज इट पॉसिबल कि जो चीज मैं ढूंढ ही नहीं पाया उसको मैं अकाउंट कैसे करूंगा? नहीं करूंगा। तो कोएफिशिएंट ऑफ नॉन डिटर्मिनेशन निकलेगा, मतलब जो चीज मैंने डिटरमाइन नहीं कर पाई, यानी कि 1 माइनस आर का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा? सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, जीरो पॉइंट फोर नाइन, तो ये आ गया zero point five one, fifty one percent to answer. आई बात समझ में? ऐसे होगा बेटा। देखो जरूरी नहीं है कि जो चीजें तुम लोगों को एग्जैक्टली इंस्टीट्यूट बोल रहे हैं वैसा ही क्वेश्चन चिपका देंगे उसी वर्ड्स के साथ। हो सकता है ना भाई मैं कुछ और वर्ड्स भी तो यूज कर सकता हूँ उसके, है ना। पर्यायवाची बोलते हैं ना हम लोग हिंदी में, पर्यायवाची भी तो यूज कर सकता हूँ ना उसके, या मैं स्टेटमेंट को घुमा के पूछ सकता हूँ। कितनी सारी एडजस्टमेंट तुम लोग अकाउंटिंग में भी देखे होगे, इजी इजी एडजस्टमेंट एकदम घुमा घुमा के बोलता है। देखो क्रेडिटर पैसा नहीं देंगे, उसको कितना घुमा के बोलता है, the amount of 5000 of the creditor is not likely to go, uh, claim, ऐसे करके बोलता है, मतलब क्रेडिटर्स 5000 का अमाउंट क्लेम नहीं करने वाले, इतना घुमा। डायरेक्टली भी तो लिख सकता है we are not going to pay 5000 worth rupees creditor. ये तो एकदम देसी भाषा हो गई, पर देसी भाषा में बात ही नहीं करते ना, इसलिए वही है बेटा।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा। बोल रहा है following are the two normal equation obtained from deriving the regression lines of y and x, ये और ये। तो रिग्रेशन लाइन y on x कौन सी बताओ, बताओ regression line y on x कौन सी होगी, y dependent upon x। Trial and error करके देखना पड़ेगा, r की वैल्यू जिसमें सही आ गई वही तुम्हारा y on x होगा। A को x मान लो, b को y मान लो। Five x plus ten y is equal to forty, ten x plus twenty five y is equal to ninety five. हम्म, इसका ट्रायल एंड एरर करो, जहां पर r की वैल्यू सही आ गई वहां पर जो इक्वेशंस फॉर्म हो रहे होंगे उसमें से y on x वाले इक्वेशन को उठा लेना। Y is equal to minus five x हो जाएगा इधर आके, और नीचे आ जाएगा टेन, ठीक है, तो ये वन बाय टू हो जाएगा माइनस में। इधर x is equal to minus twenty five है तो हो जाएगा two point five, two point five one by two का रूट, नहीं ये ऐसे नहीं आ रहा। फिर x is equal to लेंगे तो x is equal to हो जाएगा minus ten upon two, minus ten upon five, तो हो जाएगा टू वाई, तो इधर से टू निकला। फिर y is equal to हो जाएगा ये minus ten upon twenty, ten divided by twenty five into two का रूट। ओके, तो पहला वाला x on y है, दूसरा वाला y on x है, ये वाला y on x आ रहा है। तब ये y on x आ रहा है तो इसमें निकाल लो तुम y is equal to कितना आएगा, ninety five minus ten x upon twenty five upon twenty five. हम्म, इसको सॉल्व करके निकाल लो बेटा। देखो ये क्वेश्चन ऐसे नहीं सॉल्व होगा, इसमें a और b की वैल्यू हम लोगों को पहले निकालनी पड़ेगी, ऐसे नहीं आएगा इसका आंसर। तो ये दोनों को सॉल्व करोगे तो a और b की वैल्यू आएगी, तुम लोग निकाल लियो कितनी बोले a की वैल्यू तुम लोग, a की वैल्यू टू, b की वैल्यू थ्री। ये इसको साइमल्टेनियस सॉल्व करने से आएगा आंसर। फिर y is equal to a plus b x मेरा इक्वेशन होता है ना y on x का, मैं लिखवा के भी रखा था, ये देखो Y on x का मेरा ये इक्वेशन होता है ए प्लस बी एक्स, तो यहाँ पर मैं ए की वैल्यू डाल दूंगा टू प्लस बी की वैल्यू डाल दूंगा थ्री, तो मेरा आंसर सी हो जाएगा। एक्चुअल में गलती ये हुई पढ़ने में क्वेश्चन कि ये रिग्रेशन इक्वेशन नहीं है, नॉर्मल इक्वेशन है जो कि डिराइव हुआ है इस रिग्रेशन लाइन से, ये गलती हो गई। Y on x regression line जो है उससे डिराइव हुए थे ये इक्वेशन, नॉर्मल इक्वेशन है ये, रिग्रेशन इक्वेशन नहीं है, तो वो हमसे गलती हुई, ठीक है। ओके भैया, यही उम्र है, कर ले गलती से मिस्टेक। सेवनटीन्थ वाला बताओ बच्चों, बोल रहा है अगर regression line y on x x on y given है ये और ये, then the arithmetic mean of x y कितना होगा, निकालो। निकाल चुके होगे तुम लोग। एक्स और वाई पूछा है तो सीक्वेंस होना चाहिए, एक्स का पहले बताओगे वाई का बाद में बताओगे, ये सीक्वेंस होना चाहिए। वन और माइनस वन बोल रहे बच्चे, ठीक है, तो वन और माइनस वन मतलब ये आ जाएगा आंसर, बस साइमल्टेनियस सॉल्व करना है। एटीन बताओ, बोल रहा है गिवन द रिग्रेशन इक्वेशन ये और ये, which one is the y on x, r की वैल्यू निकालो पता चल जाएगा, आर की वैल्यू जिसमें सही आ गई वो, वो पता चल जाएगा। तो पहले वाले को वाई ऑन एक्स अपन एज्यूम करते हैं, तो अगर पहले वाला वाई ऑन एक्स है तो ये हो जाएगा माइनस थ्री, और दूसरा वाला एक्स ऑन वाई है तो हो जाएगा माइनस फाइव अपॉन टू, तो five divide by two into three का रूट टू पॉइंट सेवन थ्री आ रहा है। मेरे को बताओ two point seven three R की वैल्यू हो सकती है? हो सकती है क्या? नहीं। अब दूसरी बात मेरे को ये बताओ तुम लोग, क्या मैं फिर से चेक करूंगा कि पहला वाला एक्स ऑन वाई है और दूसरा वाला वाई ऑन एक्स है, या डिफॉल्ट केस में अगर पहला वाला वाई ऑन एक्स नहीं आया इसका मतलब हंड्रेड परसेंट दूसरा वाला ही वाई ऑन एक्स होगा, कि मैं चेक करते बैठूं? नहीं, मैं चेक करूंगा, मैं फिर से चेक करूंगा एक बार और कि वह पहला दूसरा वाला वाई ऑन एक्स है कि, अरे डिफॉल्ट केस में पहला नहीं है तो दूसरा होगा, दो ही तो ऑप्शन है, या तो ये वाई ऑन एक्स है या तो ये वाई ऑन एक्स है। तो चेकिंग करने में पता चला ये नहीं है वाई ऑन एक्स, इसका मतलब पक्का सेकंड इक्वेशन ही वाई ऑन एक्स है। तो एग्जाम में चेक मत करना, आर की वैल्यू निकाल के मत चेक करना, समझ जाना भाई, तो अपना डबल डबल काम थोड़ी करेंगे हम लोग, सीधा एज्यूम करेंगे y on x x on y, check करेंगे आंसर गलत आया मतलब दूसरा वाला वाई ऑन एक्स है, बात खत्म, टिक मारेंगे आगे बढ़ेंगे। क्लियर हो गई बात? बोलो यस। चलो नाइनटीन नंबर देखो, बोल रहा है गिवन द फॉलोइंग इक्वेशन ये और ये, which one is the regression equation x on y, x on y कौन सा है? ए एक्स ऑन वाई है, x is equal to three upon two.
And y is equal to हो जाएगा, नहीं ये तो हो ही नहीं सकता, ओ शिट, इसका आंसर तो नन ऑफ दीज है। पूछो कैसे, एक B Y on X positive आ रहा है, एक B X on Y negative आ रहा है। कोई भी इक्वेशन ट्राई कर लो, एक, एक वेरिएबल, एक रिग्रेशन कोएफिशिएंट पॉजिटिव और एक रिग्रेशन कोएफिशिएंट नेगेटिव आ रहा है, इसका आंसर नन ऑफ दीज होगा। ऑन द स्पॉट एक सेकंड में पता चल जाएगा इसका आंसर, क्योंकि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि एक पॉजिटिव हो एक नेगेटिव हो। और दोनों भी इक्वेशन ट्राई कर लो, एक पॉजिटिव आएगा एक नेगेटिव आएगा। करो ट्राई, आ रहा है एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, है ना, तो ये तो आंसर, इसका तो आंसर हो ही नहीं सकता। नन ऑफ दिस टिक करो और आगे बढ़ो, क्योंकि एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है, that is not possible. Okay, twenty बताओ, टू जीरो ट्वेंटी, यू का वैल्यू दिया हुआ है, वी का वैल्यू दिया हुआ है, और regression coefficient y on x दिया हुआ है 2.4, तो regression coefficient v on u क्या होगा? तो अगर अब तुम लोगों को याद होगा, regression equation, regression coefficient is affected by scale, regression coefficient is affected by scale. तो जब भी आपको बी, देखो निकालने क्या बोला है क्वेश्चन मेरे को, देखो क्वेश्चन मेरे को निकालने बोला है कोएफिशिएंट यू ऑन वी निकालने बोला है, बी यू ऑन वी, देखो यही बोला है, सॉरी वी ऑन यू बोला है, वी ऑन यू निकालने बोला है। तो इसके लिए क्या फॉर्मूला था मेरे पास, वी ऑन यू का बी वाई ऑन एक्स दिया रहेगा into M Y upon M X, दिया है क्या, देखो ये देखो दिया है B Y on X into M Y, क्योंकि ऊपर में वाई है, अपॉन एम एक्स। तो बी वाई ऑन एक्स कितना है मेरे पास बच्चों, बी वाई ऑन एक्स है मेरे पास 2.4। इसको मल्टीप्लाई करो स्केल ऑफ वाई से और स्केल ऑफ एक्स से डिवाइड करो, करो स्केल ऑफ वाई से मल्टीप्लाई करो, स्केल ऑफ एक्स से डिवाइड करो। ये देखो यहाँ से वाई मिल जाएगा, रुको मैं मिटा देता हूँ, तो यहाँ से एक्स मिल जाएगा। देखो दिख रहा है तुम लोग, हम भी करते हैं तुम भी करो। 2.4 इंटू, ओके मेरा आंसर आ चुका है। मैंने कैलसी ऐसे रख दी, जैसे ही तुम लोग आंसर दोगे मैं कैलसी दिखा दूंगा। ऐसे में देखो ऐसे कैलसी की स्क्रीन गायब हो जाती है। वेरी गुड वेरी गुड, सही कर रहे हो।
शानदार प्रदर्शन बच्चों। आंसर है तुम्हारे स्क्रीन पर 3.6, 36 नहीं है ना वो, 3.6 है, बिल्कुल सही जवाब। अब जिन बच्चों को नहीं समझ में आया है उनके लिए I am here, don't take fear. ये पूरा क्यों नहीं आया, छोड़ो लिख लेते हैं। U is equal to two x plus five, v is equal to minus three y minus six. फटाफट से बताओ, मेरे को चाहिए है यहां पर स्केल ऑफ वाई। कहां दिख रहा है आपको स्केल ऑफ वाई? ये रहा। यहां पर चाहिए मेरे को स्केल ऑफ एक्स, ये रहा। ठीक है, तो यहां मैं लिखूंगा माइनस थ्री टड़ंग टड़ंग, और यहां पर मैं लिखूंगा टू टड़ंग टड़ंग। इसको हम करेंगे सॉल्व, तो हो जाएगा 2.4 into three divided by two, तो that is 3.6 and there is a negative as well. आ गई बात समझ में? मेरे को ये गिवन था, मेरे को ये दोनों गिवन थे, मेरे को बस ये निकालना था और इसका फॉर्मूला मैं लिखवा दिया था यहाँ पर। बच्चों समझ में आया तो सारे बच्चे बोलेंगे हाँ। अगर तुमसे question B U on V पूछेगा तो डेटा भी उसके अकॉर्डिंग देगा, तो डेटा भी उसके अकॉर्डिंग देगा। अगर तुमसे क्वेश्चन पूछ दिया कि B U dependent upon V बताओ, तो तुमको question B X on Y दे के रखेगा पक्का, और तुमको यहां पर एम ऑफ एक्स पहले लेना है फिर एम ऑफ वाई बाद में लेना है। ठीक है, क्वेश्चन वैसा प्रोवाइड करेगा। चलो जी अगले क्वेश्चन पे प्रस्थान करेंगे बच्चे। ये वाला क्वेश्चन पहले मेरे को एक बार प्लीज मेरी सेटिस्फेक्शन के लिए बता दो, क्रिस्टल क्लियर है ये वाला क्वेश्चन, एकदम इजी? यस ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 21 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है अगर four x minus five x, four y minus five x, fifteen is the regression line y on x है and the coefficient of correlation between x and y 0.75। Oh my god, मतलब इससे इजी कुछ हो सकता था? फटाफट से बताओ, इससे इजी कुछ हो सकता था? मेरे को y on x देके रखा है four x, four y minus five x is equal to fifteen, minus five x is equal to पंद्रह दे के रखा है। ये y on x है तो y is equal to निकालो fifteen plus five x upon four upon four. इसका मतलब b y on x है फाइव बाय फोर। मेरे को क्वेश्चन are दे के रखा है।
0.75. So can I say R is equal to root over by on x into bx on y, and we can say 0.75 is equal to by on x is given and bx on y we need to find. So we can simply solve this one into is equal to 0.5625 into 4 divided by 5. So we are going to get bx on y is equal to 0.45 and that's it. बताओ तो क्वेश्चन था, अभी तक क्वेश्चन में मेरे को b y on x b x on y दे रहा था, मेरे से आर पूछ रहा था, अभी क्या दिया, ये दोनों दे दिया, बोला तीसरा बता दो। तो भाई ये तो, ये तो बेटा सत्य है बेटा, ये तो नेचर ट्रूथ है। मीन मीडियन मोड पढ़ रहे थे, मीन मीडियन देता था मोड निकालने बोलता था, मीडियन मोड देता था मीन निकालने बोलता था, मोड मीन देता था मीडियन निकालने बोलता था। भैया कैलकुलेटर में कैसे करें बताओ एक बार में बेटा, वेरी वेरी इजी बेटा, 0.75 into is equal to root, इधर आके स्क्वायर बनेगा दोस्तों, है ना, स्क्वायर बनेगा, फिर ये जो नीचे वाला 4 है ऊपर जाके मल्टीप्लाई होगा इंटू 4, और ऊपर वाला 5 नीचे जाके डिवाइड होगा, डिवाइडेड बाय 5, तो आ गया मेरा 0.45 कैलसी में। बेटा कैलकुलेटर तो बेटा हाथ में ऐसे दौड़ना चाहिए जैसे घोड़ा रेस में। आई बात समझ में? हाँ भैया समझ गए हम आपकी बात, चलो ठीक है। 22 बता दो इसी खुशी में। बोल रहा है if the regression lines y on x and x on y are given this and this, what is the coefficient of correlation? नहीं बताऊंगा, तुम लोग बताओगे। 0.5, वेरी गुड, अच्छा हुआ मेरे बोलने के पहले ही बता दिए। 23 बताओ, अगर regression coefficient y on x and coefficient of correlation x and y and variance of y, this, this and this respectively, what is the value of variance of x? Variance of x बताओ क्या क्या दिया है। देखो सुनो मेरी बात को, तुम लोग को दिया हुआ है regression coefficient y on x and coefficient of correlation x and y, ठीक है। तो regression coefficient y on x यानी कि b y on x, data summarise करना सीखो पहले, minus three by four. Correlation of coefficient of correlation x on y दिया हुआ है रूट थ्री अपॉन टू, मतलब r is equal to root three upon two दिया हुआ है, और दिया हुआ है तुमको वेरिएंस ऑफ वाई दिया हुआ है 4। तो फटाफट से बताओ एस डी क्या होगा।
Variance is equal to S D का स्क्वायर। तो मेरे को बताओ ना, variance is equal to S D का स्क्वायर होता है तो S D is equal to root over variance नहीं हो जाएगा? हाँ भैया, तो फोर का रूट नहीं हो जाएगा, बिल्कुल सही, तो टू आ जाएगा आंसर। अब मेरे को एक बात बताओ, मेरे से क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? मेरे से क्वेश्चन पूछ रहा है वेरिएंस ऑफ एक्स बताओ। तो वेरिएंस ऑफ एक्स के लिए मेरे को क्या निकालना पड़ेगा? एस डी ऑफ एक्स निकालना पड़ेगा। एस डी ऑफ एक्स जैसी आया मेरे पास, मैं उसका स्क्वायर करूंगा, मेरे को वेरिएंस मिल जाएगा। और एस डी ऑफ एक्स कैसे निकलेगा? क्या मेरे पास फॉर्मूला है B Y on X is equal to R into S D of Y upon S D of X? बताओ, B Y on X is equal to R into S D of Y upon S D of X, बिल्कुल है। तो क्या मैं बोल सकता हूँ B Y on X minus three upon four is equal to R root three upon two into S D of Y two, तो एस डी ऑफ एक्स मेरे को मिल जाएगा यहाँ से, बिल्कुल मिल जाएगा। तो इसको अब हम लोग सॉल्व कर लेते हैं नॉर्मली, जैसे हम लोग नॉर्मल सॉल्व करते हैं। तो ये मेरा हो जाएगा S D of X is equal to root three into two into four upon two into minus three. Two और टू तो कैंसिल हो गया, थ्री का root into four divided by three, तो यार है टू पॉइंट थ्री वन। तो वेरिएंस कितना आ जाएगा? फ्रैक्शन में, फ्रैक्शन में दिया हुआ है क्या answers? Okay okay okay, answer fraction में दिया हुआ है तो हम लोग को फ्रैक्शन में फाइंड आउट करना पड़ेगा आंसर, ठीक है। या फिर हम लोग ऐसा भी कर सकते हैं कि हम लोग आंसर नॉर्मली निकाल लेते हैं, फिर हम लोग उसको फ्रैक्शंस को भी सॉल्व कर लेंगे। टू पॉइंट थ्री वन का स्क्वायर करो, नेगेटिव में है तो क्या हुआ, नेगेटिव में है तो पॉजिटिव ही हो जाएगा ना, फाइव पॉइंट थ्री थ्री हो जाएगा। तो वेरिएंस आ गया फाइव पॉइंट थ्री थ्री। अब फ्रैक्शंस को डिवाइड कर करके देख लो एक बार, two divide by root three upon three divide by two का रूट वन, ये तो आएगा ही नहीं, sixteen divide by three, five point लो बी आंसर है इसका। क्लियर है सबको? बताओ, इजी था क्वेश्चन। मेरे को बी वाई ऑन एक्स दे दिया था, मेरे को आर दे दिया था, मेरे को वेरिएंस ऑफ वाई दे दिया था। मैंने वेरिएंस ऑफ वाई का यूज करके एस डी ऑफ वाई निकाला और फिर मैंने फॉर्मूला लगाया बी वाई ऑन एक्स का, जो कि होता है R into S D of Y upon S D of X. मैं क्या बोला था, क्वेश्चन जैसा डेटा देगा मैं वो फॉर्मूला यूज कर लूंगा। तो मैं क्वेश्चन तीन टाइप का डेटा देता है, मैं तीनों को यूज कर, तीनों में से किसी को भी यूज कर लेता हूँ। बी वाई ऑन एक्स मैंने लिख दिया, मैंने आर की वैल्यू लिख दी, S D of Y, S D of X, S D of X को ब्लैंक छोड़ दिया। फिर मैंने इसको नॉर्मली जैसे मैथमेटिकली सॉल्व करते हैं हम लोग सॉल्व किया, तो मेरे को एस डी मिल गया टू पॉइंट थ्री वन नेगेटिव।
फिर मैंने वेरिएंस निकाला जो कि एसडी का स्क्वायर होता है, तो ये मेरा आंसर आ गया 5.33। Is it clear to you all? Yes भैया। चलो 24 is going to be the last question for today guys. बोल रहे हैं अगर y is equal to three x plus four है, रिग्रेशन लाइन है y on x की, अर्थमेटिक मीन x का माइनस वन है, so what is the arithmetic mean of y? मजाक, y is equal to 1, very good, simple, y is equal to 1। बोलो क्लियर है? अरे बेटा माइनस वन की वैल्यू डालो यहाँ पर, y is equal to minus one into three plus four, तो हो जाएगा माइनस थ्री प्लस फोर, ये आ जाएगा वन। वन आंसर। इंटरसेक्शन पॉइंट जहां पर दोनों लाइन इंटरसेक्ट करती है वही होता है ना मीन। तो अपने को माइनस वन एक्स की वैल्यू दी हुई थी, हमने इक्वेशन में डाल दी तो y की वैल्यू मिल गई। क्लियर? बोलो बच्चों, क्लियर है सबको? Yes. Exercise number set C तो मैं तुम लोगों को पहले भी होमवर्क दे के रखा था और अभी भी वो होमवर्क ही है, not going to change. I think उसके तो हम लोग मेजोरिटी क्वेश्चन कर भी लिए थे। ये रिग्रेशन के क्वेश्चन मैंने तुमको करने को बोले थे, तुम लोग फटाफट से मेरे को बताते जाओगे क्या तुमको इसमें कोई डाउट आया। थर्टीन नंबर क्वेश्चन में बोल रहा था फॉलोइंग डेटा जो है वो दस पेयर बता रहा है फादर और सन की हाइट का, और आपको निकालना क्या था, रिग्रेशन इक्वेशन बनाना था height of son on that father, मतलब son's height is dependent upon father's height. इतना इजी, इसका इक्वेशन बताना था आपको। बताओ क्या आंसर आएगा इसका, बना लियो equation. Son is dependent upon father, son on father का इक्वेशन बताओ। फॉर्मूला सबसे पहले लगवाना था एन सिग्मा एक्स वाई वाला, minus sigma x into sigma y, वो वाला फॉर्मूला लगना था। यस बच्चे बोल रहे हैं भैया इसका आंसर बी है। ओके, वैसे टू रिग्रेशन कोएफिशिएंट बताना था इसमें, तो वो तुम लोग easily B Y on X B X on Y बता सकते हो, ठीक है। फिर उसके बाद what is the estimated value of X for the following data, बोल रहा है एस्टिमेटेड वैल्यू ऑफ एक्स बताना था आपको इस डेटा के अकॉर्डिंग जब वाई जो है वो 25 है। तो इसमें भी आप पहले पूरा सॉल्व कर लेते और x dependent upon y, x on y का इक्वेशन बनाना था और वहां पर फिर x की वैल्यू, y की वैल्यू आपको डाल देनी थी, बात खत्म। यहां पर आपको डेटा देखो मीन और वेरिएंस का दिया हुआ है, वेरिएंस अपन एसडी निकाल सकते हैं, अपने को कोरिलेशन आर भी दे दिया है। फिर क्वेश्चन पूछ रहा है अगर x is equal to 90 है तो what is going to be the value of y, तो y is dependent upon x, तो यहां पर आपको y on x का इक्वेशन बनाना है। आ रही बात समझ में? ठीक है, ऐसी करना था बच्चों, इजी इजी क्वेश्चन थे सारे, इसके ऊपर बात नहीं कर रहा हूँ। ये वाला क्वेश्चन कोरिलेशन का था, हमसे मिस आउट हो गया था। ये क्वेश्चन बेसिक कोरिलेशन का क्वेश्चन है, कौन सा फॉर्मूला लगेगा फटाफट से एक बार सारे बच्चे बता दो तो मैं इसको वाइंड अप कर दूं। कौन सा फॉर्मूला लगेगा इधर?
Direct method, very good. N sigma x y minus sigma x into sigma root over n sigma square minus sigma x का whole square root over n sigma y square minus sigma y का होल स्क्वायर। ओके भैया, चलो चलो बच्चों, तीसरा और लास्ट सेट ऑफ एमसीक्यू में बना रहे हैं। हमने तीन सेट सॉल्व किए ना, एक बड़े क्वेश्चन का, ये पहला एमसीक्यू सेट और ये दूसरा एमसीक्यू सेट। चलो बच्चों बताओ, the line x is equal to a plus b x represent कर रहा है रिग्रेशन इक्वेशन। कौन सा regression? X is equal to मतलब x dependent upon y भैया, राइट बच्चों, x is equal to मतलब x dependent upon y। ये कौन सी लाइन रिप्रेजेंट कर रहा है? Y on x। हाँ हाँ हाँ, जोक चल रहा है यहाँ पर। The regression coefficient are zero if r is equal to, r किसके बराबर होगा फटाफट से बताओ। रिग्रेशन कोएफिशिएंट जीरो, रिग्रेशन बेटा, regression b y on x b x on y, ठीक है, जीरो होगा तो r कितना होगा उस टाइम पे, r कितना होगा उस टाइम, वेरी गुड, जीरो होगा ना r, r zero होगा, रिलेशन बनता है ना r is equal to root over b y on x into b x on y, तो ये इधर आ जाएगा, ये हो जाएगा r का square is equal to b y on x into b x on y। अब मेरे को क्या r की वैल्यू, r की वैल्यू क्या होगी अगर रिग्रेशन कोएफिशिएंट जीरो है तो ये जीरो इंटू जीरो तो हो गया जीरो आर स्क्वायर, तो r is equal to हो गया ना जीरो, r is equal to हुआ ना जीरो। यस भैया, b y x is called regression coefficient of, very good, b y on x. ये तो भैया बेसिक क्वेश्चन आ रहे हैं, एकदम बेसिक। ये हो गया x on y. Slope of regression line y on x, बताओ स्लोप क्या होता है? वाई ऑन एक्स का स्लोप क्या होता है? उसका regression coefficient b y on x, उसका रिग्रेशन कोएफिशिएंट उसका स्लोप होता है, ठीक है। Since the correlation coefficient R is the dash of the two regression coefficient B y on x and B x on y, फटाफट से बताओ क्या होता है ये? Arithmetic mean, geometric mean, harmonic mean या none of these? Very good, R is equal to root over होता है B Y on x B x on y, इसका मतलब ये ज्योमेट्रिक मीन होता है। क्या होता है? ज्योमेट्रिक मीन होता है। क्लियर हो रही है बात? ऑल हैव डैश साइन, बताओ डिफरेंट, सेम, बोथ, नन। फटाफट से बताओ तीनों में कौन सा साइन लगा होता है? वेरी गुड, तीनों में सेम साइन होता है, तीनों पॉजिटिव होंगे या तीनों नेगेटिव होंगे, अलग अलग नहीं हो सकते। Two lines of regression meet at, कहां पर टकराते हैं फटाफट से बताओ। दो रिग्रेशन लाइन जहां पर टकराते हैं क्या उत्पन्न होता है, किसका जन्म होता है बच्चों जहां पर दोनों रिग्रेशन लाइन आपस में टकरा जाते हैं? वेरी गुड भैया, मीन का जन्म होता है, जहां दोनों टकरा जाएं मीन जन्म ले जाए। Very good. Two regression line coincide, कब कोइंसाइड करेंगे फटाफट से बताओ, मैं तुम लोग को बताया था, परपेंडिकुलर भी बताया था, कोइंसाइड भी बताया था।
वेरी गुड, जब आर वन या माइनस वन होगा तब कोइंसाइड होगा, और परपेंडिकुलर कब होगा? जब आर जीरो हो जाएगा। Are you getting my point? बात समझ में आती है बच्चों? यस। चलो इलेवेंथ वाला बताओ फटाफट से। बोल रहा है एक्स और वाई सेटिस्फाई कर रहे हैं relationship y is equal to minus five plus seven x, तो वैल्यू ऑफ आर क्या होगा ये बताओ। वैल्यू ऑफ आर क्या होगा? एक्स और वाई दोनों सेटिस्फाई करते हैं इस रिलेशनशिप। निकाले हो? कैसे निकाले हो फटाफट से बताओ, बोलो बोलो, मैं लिखते जाऊंगा, बताओ बच्चों। देखो y is equal to minus five plus seven x दिया हुआ है, ये इक्वेशन x और y दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है, दोनों के रिलेशनशिप को सेटिस्फाई कर रहा है। तो y इज इक्वल टू इसका कोएफिशिएंट निकला ये सेवन, और अगर मैं same x is equal to निकालू तो y plus five upon seven upon seven, तो इसका कोएफिशिएंट निकला ये, इसका कोएफिशिएंट निकला ये। R is equal to होता, होता है root over b y on x into b x on y, तो seven seven cancel, root over one, तो आंसर आ गया वन। और ये पॉजिटिव आएगा, क्यों पॉजिटिव आएगा? क्योंकि यहां भी वैल्यू पॉजिटिव है, यहां भी वैल्यू पॉजिटिव है, तो दोनों b y on x b x on y दोनों की वैल्यू पॉजिटिव है, तो ये आ जाएगा प्लस वन। आ गई बात समझ में? बोलो। यस भैया, ठीक है। चलो ट्वेल्थ नंबर बता दो फटाफट से, क्या बोल रहा है? For the regression equation of y on x two x plus three y plus fifty is equal to zero, the value of b y on x, b y on x की वैल्यू क्या होगी? अब ये y on x का इक्वेशन है तो मेरे को इसको पहले लिखना पड़ेगा three y is equal to minus two x minus fifty, so y is going to be minus two x upon three minus fifty upon three. So what we are going to get as b y on x, that is minus two upon three, so b is going to be the answer, b is going to be the answer. Simple, yes. Thirteen number देखो बच्चों, बोल रहे हैं the in the line y is equal to this this, b y on x क्या है? अरे माइनस फाइव अपॉन टू है, डायरेक्टली निकल गया ये देखो, ये तो दिया तो हुआ है। फोर्टीन नंबर बताओ, यहां पर बोल रहा है in the regression this b x on y क्या है? ये तो है minus two upon five. Direct question. अरे क्या भैया, मतलब ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आना चाहिए बच्चों, बताओ तो तूफान मचा दोगे तुम लोग, बताओ मचाओगे कि नहीं मचाओगे? बोलो। This is just for practice purpose guys, confidence buildup कर रहे हैं हम लोग अपनी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के साथ। Yes this is chocolate question. नहीं बेटा, चॉकलेट प्रॉब्लम्स बहुत टफ होती थी, चॉकलेट प्रॉब्लम टफ होती थी ना।
चॉकलेट प्रॉब्लम्स तो मैं तुम लोगों को दूंगा बेटा। <laughs> चलो, if two regression line this and this then bar x bar y क्या होगा? फटाफट से इंटरसेक्शन पॉइंट निकालो दोनों लाइंस का, दोनों लाइंस का इंटरसेक्शन पॉइंट मेरे को इमीडिएट बेसिस पे चाहिए बच्चों। एक्स और वाई की वैल्यू बताओ। कम ऑन बच्चों, इसको टू से मल्टीप्लाई करूंगा मैं, two x plus six y is equal to fourteen, two x plus five y is equal to twelve, minus करूंगा ये ये कट जाएगा, y is equal to two हो जाएगा, y is equal to two एक ही ऑप्शन में बी में, देख लो y is equal to two एक ही ऑप्शन में बी में, तो मैं x की वैल्यू फाइंड आउट करने में इंटरेस्टेड ही नहीं हूं। मैं y की वैल्यू मेरे को एक ही ऑप्शन में टू दिखी, मैं टिक मार के आगे निकल गया, दिमाग से खेलूंगा मैं, ठीक है। हाँ भैया चलो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन बताओ। बोल रहा है out of the two lines of regression this and this the line x on y, x on y मेरे को निकालना है, तो उसके लिए मेरे को आर की वैल्यू निकाल कर ट्रायल एंड एरर करना पड़ेगा। जहां पर आर की वैल्यू सही आएगी उसके बेसिस पे मैं डिसाइड कर पाऊंगा कि कौन सा एक्स ऑन वाई है कौन सा वाई ऑन एक्स है। तो let's try with this x on y and this y on x and let's try to find out the value of r. So what is going to be value of r minus two into, और इधर y आएगा तो इधर प्लस में जाएगा, ये माइनस टू एक्स जाएगा, minus two upon three I think so, या तो ये मेरे ख्याल से दे दिया वैल्यू ये शायद, नहीं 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 नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है ये तो बिल्कुल नहीं है, दूसरा ट्राई करो, गलत आ गया। तो भाई मेरे को बताओ चेक करना पड़ेगा क्या? मैं एक बार टेस्ट कर लिया, ये नहीं है, ये दोनों, ये एक्स ऑन वाई नहीं है और ये वाई ऑन एक्स नहीं है, तो क्या मेरे को फिर से चेक करना पड़ेगा? नहीं, मैं तो सीधा बोल दूंगा कि ये क्या है मेरा, क्योंकि साइन सेम आया है, साइन सेम आया मतलब सही तो है, तो ये मेरा पक्का वाई ऑन एक्स होगा और ये मेरा पक्का एक्स ऑन वाई। और जैसा मैं तुम लोग को बताया था कि नहीं पता ऐसा क्यों होता है कि मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चन में पहला equation x on y y on x निकल जाता है, नहीं पता ऐसा क्यों होता है, ठीक है। तो अगर ये वाई ऑन एक्स है तो ये हो जाएगा माइनस हाफ इंटू, और अगर ये एक्स ऑन वाई है तो ये हो जाएगा माइनस थ्री अपॉन टू। तो ये तो आ गया ना, अब थ्री डिवाइड बाय फोर का रूट, हाँ अब तो आ गया सही, zero point eight six six six, ठीक है। So this is my x on y equation, तो ए आंसर है, एक्स ऑन वाई इक्वेशन है तो ए मेरा आंसर है। चलो सेवनटीन नंबर क्वेश्चन बताओ बच्चों। बोल रहे the coefficient of correlation between two variable is minus zero point two, coefficient of determination R square का square zero point zero four, C answer. Simple, coefficient of determination R square, coefficient of non determination one minus R square होता है भैया। ओके चलो कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन बताओ एटीन का, पॉइंट नाइन का स्क्वायर पॉइंट एट वन।
कोएफिशिएंट ऑफ नॉन डिटर्मिनेशन बताओ 19 का, 19 का सिक्स सिक्स या thirty six, one minus thirty six कर दो, zero point six four, yes zero point six four. चलो 20 प्रोबेबल एरर का क्वेश्चन है, बोल रहा है find the coefficient of correlation when probable error is 0.2 and the number of pairs of item यानी कि n इज इक्वल टू है 9। बताओ प्रोबेबल एरर का फॉर्मूला यहाँ पर लगाना पड़ेगा, तुम लोग को याद होना चाहिए। प्रोबेबल एरर का फॉर्मूला दिखाया जाए भैया, ओके कहाँ गया प्रोबेबल एरर का फॉर्मूला, पीछे लिखे थे ना हम लोग प्रोबेबल एरर, ये देखो जीरो पॉइंट सिक्स, बेसिकली तुम लोग को यही याद रखना है 0.6745, ये गलत लिखे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, is equal to, uh, into one minus R square upon root over N, ठीक है। चलो इसका यूज करके निकालो। ओहो तुम अलग मक्खन हो यार, मक्खन बच्चे परेशान करने आते हैं बस। भैया आपको नहीं परेशान करेंगे तो किसको परेशान करेंगे, ये भी ठीक है। लो आर का वैल्यू तुमको निकालना है, ठीक है। कितना आ रहा है बताओ जल्दी, कैलकुलेटर उठाओ दौड़ाओ दो दस सौ की स्पीड में। बी बोल रहे बच्चे, ठीक है। चलो इतने टाइम में अगर कुछ बच्चे निकाल दिए मतलब ये आइडियल टाइम है। तो प्रोबेबल एरर मेरा 0.2 दिया हुआ है क्वेश्चन में, एन की जगह मेरे को 9 दिया हुआ है और आर ही मेरे को फाइंड आउट करना है। तो 9 का रूट क्या होता है बच्चों, 3 होता है। तो 0.6745 को मैं 3 से इधर डिवाइड कर लेता हूँ, तो ये हो गया पॉइंट, अ, टू टू फोर एट ऐसा कुछ आ रहा है, 224833, तो ये हो जाएगा मेरा 0.889, 0.889 is equal to 1 minus R square. तो ये इधर आएगा 1 माइनस पॉइंट एट एट नाइन करेंगे हम लोग तो 0.111 हो जाएगा। अब बेसिकली इसका रूट निकलेगा तो 0.3333 आ रहा है, तो बी आंसर हो गया, बी आंसर हो गया बच्चों। सिंपल नॉर्मल सॉल्विंग जैसे हम लोग करते हैं वैसे ही करेंगे, बट अगर इफ यू वांट भैया स्टेप्स लिख दो तो मैं स्टेप्स लिख देता हूँ। चलो ठीक है, तो क्वेश्चन में मेरे को प्रोबेबल एरर 0.2 दिया था बच्चों, और 0.6745 into 1 minus r square we need to find and root over, uh, 9 is given as n. Okay, so it's 0.2 divided by 0.6745. ठीक है, we can write 1 minus r square upon 3 root over 9 की वैल्यू. तो we can say 0.2 divided by 0.6745 is going to be 0.2965 is equal to 1 minus r square upon 3. 3 is going to be multiplied with this, so we are going to get 0.889.
is equal to one minus R square. तो r is going to be there and ये वहां जाएगा तो आर स्क्वायर हो जाएगा और हो जाएगा one minus zero point eight eight nine. तो r square is equal to zero point one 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 and r is going to be root over zero point one one one. तो r is going to be point one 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 का root zero point three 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 and that's it. Clear है सबको? तो फटाफट से बताओ मेरे को, फटाफट से मेरे को एक बार सारे बच्चे बताएंगे क्या आपको ये क्लियर है? डायरेक्ट फॉर्मूला यूज हुआ है क्या प्रोबेबल एरर का, कि और कुछ किया हूं मैं? बोलो बच्चा पार्टी, क्या यहाँ पर फॉर्मूला यूज हुआ है डायरेक्ट या मैं और कुछ खुरापात किया हूं यहाँ पर, बताओ। Clear, okay done. When one regression coefficient positive the other would be, दूसरे को क्या होना ही चाहिए? अगर एक पॉजिटिव है तो दूसरे को पॉजिटिव ही होना चाहिए, नेगेटिव नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। अगर ये दोनों नेगेटिव है तो आर क्या होगा? नेगेटिव। 23 बताओ, बोल रहा है when r is zero regression line कैसी होगी? R is equal to minus one plus one coincide, r is equal to zero perpendicular, perpendicular. So angle of 45 no, 60 degree no, 30 degree no, it's a 90 degree angle which is parallel to OX and OY axis, so that is going to be perpendicular. The line y is equal to the regression equation is, बताओ ये कौन सा regression equation है 24 में? Y on x, definitely y is equal to is given, so it's y on x. Okay चलो बताओ 25 x is equal to this regress, कौन सा regression equation है बताओ? X on y, x is equal to दिया हुआ है। मीन निकालो, mean, mean of x and y निकालने बोल रहा है 26 नंबर क्वेश्चन में। 2 1 बोल दिए बच्चे, बताओ इतने फास्ट। 2x plus five y is equal to nine दिया हुआ है। अम, ठीक है, इसको 5 से मल्टीप्लाई करते हैं, फाइव थ्री जा fifteen x minus five y is equal to twenty five, और ये हो जाएगा टू एक्स, नहीं यार दोनों का साइन अलग है, और कुछ करो, एक काम करते हैं, इसको 2 से मल्टीप्लाई करते हैं, इसको 3 से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये हो जाएगा थ्री टू द six x minus two y minus ten is equal to zero, excuse me, is equal to ten we can write, और इसको थ्री टू द six x plus five three the fifteen y is equal to nine three the twenty seven. So we are going to subtract this, तो सिक्स सिक्स कट जाएगा, ये आ जाएगा माइनस में और ये आ जाएगा माइनस में, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस सेवनटीन और फिफ्टीन माइनस टू नहीं, इट्स सेवनटीन ही होगा ये, minus seventeen y minus minus cancel, तो वाई इज इक्वल टू आ गया 1। तो ओके 1 दो ऑप्शंस में।
वन दो ऑप्शंस में, तो अभी हम लोगों को y की वैल्यू डाल के देखनी पड़ेगी x की वैल्यू क्या आ रही है। तो चलो इस इक्वेशन में y की वैल्यू डाल देते हैं, तो three x minus one minus five is equal to zero, तो three x minus six is equal to zero, तो three x is equal to six, तो x is equal to six upon three, तो that is going to be two. So आ गया मेरा आंसर सी। चलो क्लियर है सबको? देखो साइमल्टेनियस इक्वेशन तो तुम लोग एकदम फास्ट सॉल्व करने तुम लोग को आना चाहिए, क्योंकि we have did a dedicated chapter on equations as we all know. एक डेडिकेटेड चैप्टर करने के बाद इक्वेशंस के ऊपर हम लोगों को इक्वेशन सॉल्विंग नहीं बनेगा तो that's is not going to be work ना। ठीक है, क्लियर है? यस। चलो 27 नंबर क्वेश्चन बताओ। For the variable x and y regression equation given है, after finding the arithmetic mean of x और y कंप्यूट करो correlation coefficient between x and y। तो सिंपल शब्द में question correlation coefficient of x and y पूछ रहा है। कोरिलेशन कोएफिशिएंट निकालने के लिए ट्रायल एंड एरर करेंगे, तो इसको y ऑन x मानते हैं, इसको x ऑन y मानते हैं, तो ये हो जाएगा मेरा सेवन अपॉन थ्री इंटू, इसको x ऑन y मानेंगे तो ये हो जाएगा y उधर जाएगा वन बाय फोर, इसका रूट फोर थ्री जा twelve, seven divide by twelve, आ गया answer zero point seven six three seven. Guys how it is possible I don't know about this, but कैसे ये होता है मेरे को खुद नहीं समझ में आता कि पहला इक्वेशन y ऑन x निकल कैसे जाता है तुक्के से। तुम लोग देख रहे हो, आई थिंक 95% क्वेश्चन में ऐसा हुआ होगा, y ऑन x निकल जाता है, नहीं पता ऐसा कैसे होता है। और ये चीज के पीछे का कोई लॉजिक नहीं है, लिटरली कोई लॉजिक नहीं है। मतलब if you are going to ask me भैया कुछ तो होगा तिगड़म, नहीं है, मेरे पास भी नहीं है इसका लॉजिक, नहीं पता कैसे। चलो 28 is going to be the last question for us guys. लो मीन और वेरिएंस दिया हुआ है 80 और 8। हम्म, देखो मीन दिया हुआ है, वेरिएंस दिया हुआ है, आर दिया हुआ है मेरे को, और बोल रहा है अगर x की value 90 what is going to be. I think ये रिपीटेड क्वेश्चन है क्या, पिछले शीट में भी था ये, पिछले शीट में भी था ना ये। हाँ, एसडी निकाल लोगे, वेरिएंस इज इक्वल टू होता है एसडी का स्क्वायर, तो हो जाएगा 2 और 3 आ जाएगा मेरा एसडी, एसडी आ गया मेरा 2 और 3, है ना। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन चलो मैं कर देता हूँ सॉल्व फिर भी। ठीक है, मेरे को क्या निकालना है, what is going to be the most likely value of y, तो y डिपेंडेंट अपॉन x, तो भैया when you are talking about b y on x, x minus bar x is equal to y minus bar y, तो b y on x कैसे निकलेगा, r into S D of y upon S D of x, x minus bar x का वैल्यू कितना है 80, और y माइनस बार y का वैल्यू कितना है 8, x की वैल्यू भी डाल देते हैं 90 है।
जब बाद में डालना ही तो अभी डाल देते हैं। तो ये हो जाएगा 90 माइनस एटी टेन हो जाएगा, 10 into three divided by two fifteen हो गया, इंटू पॉइंट सिक्स तो हो जाएगा 9। तो y is equal to nine plus eight, तो y is equal to seventeen आ जाएगा आंसर, बात खत्म। ठीक है, 17 इज द आंसर। ओके, ऑप्शन में 17 गिवन है, नहीं गिवन है, डी आंसर होगा, आई थिंक मिसप्रिंट है। ठीक है, अम, कहाँ गया, इस पे देख, इस पे चेक कर लेते हैं एक बार। हम्म, वाला क्वेश्चन कहाँ गया, अरे नहीं गिवन है 17, मिसप्रिंट होगा, 17 आ रहा है आंसर। ठीक है, नोट डाउन कर लो इसको।